नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए आपकी ये सभी क्लासें ली जा रही हैं। और इसमें सबसे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देखा था, उसके बाद हम लोग मध्यकालीन भारत का इतिहास देख रहे थे और लास्ट क्लास में हम लोगों ने मुगल साम्राज्य के बारे में एक ओवरव्यू लिया था, जो इनके शासक रहे ना मुगलों के, उन सब के बारे में बात की हुई थी। आज हमें मुगलों की राजनीतिक और जो समय उस समय की आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्था रही है उस पर बात करनी है। और इसे याद रखिए, आपका मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस पूछते हैं और प्रीलिम्स में आपकी प्रारंभिक परीक्षा में भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। और ये सभी क्लासें आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी, साथ में ही आपको मुख्य परीक्षा में और जिनका हिस्ट्री ऑप्शनल होगा उनके लिए हिस्ट्री ऑप्शनल में भी फ़ायदेमंद रहेंगी। और इसके लिए आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसी में आपका पूरा सिलेबस की जो भी चाहे आपका संविधान हो, इतिहास हो ही रहा है, फिर चाहे आपका भूगोल हो, इकोनॉमी हो, अर्थव्यवस्था हो, या आप देखिए साइंस हो, सभी इसी में आपको मिल जाएंगी और टॉपिक बाय टॉपिक मिल जाएंगी और एक ही जगह आपको मिल जाएंगी। मुगल प्रशासन स्वेच्छाकारी और निरंकुश राजतंत्र पर आधारित था। और आप देखिए कि अगर मुगलों का इतिहास में सबसे विवादास्पद इतिहास किसका है? औरंगजेब का है। और आप देखिए औरंगजेब की नीतियों के कारण, उसकी धार्मिक कट्टरता के कारण, कई लोग कहते हैं कि वो धार्मिक कट्टरता कट्टर था, उसी कारण आज भी हमारे देश में हिंदू मुस्लिम हो रहा है, मंदिर मस्जिद हो रहा है। और कई विद्वान ऐसा कहते हैं कि हमारे देश की तीन हजार से ज़्यादा मस्जिदें तोड़, मंदिर तोड़कर मस्जिदें बनवाई गई थी। और उसी को लेकर आप देखिए अयोध्या में देख लीजिए आप लोग, वो बाबर के समय की बात है। फिर चाहे आप लोग ज्ञानवापी मस्जिद की बात कर लीजिए, या आप देखिए कृष्ण भगवान जन्मस्थली की मथुरा की बात कर लीजिए। 1526 में सुल्तान इब्राहिम लोदी की पराजय के बाद बाबर ने भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी, क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि 1526 में पानीपत का युद्ध होता है और बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। इब्राहिम लोदी इसमें हार गया था और बाबर की जीत हुई थी। और इसी युद्ध के साथ आप देखेंगे भारत में भी मुगल साम्राज्य की नींव रख जाती है। और आप देखेंगे बाबर सर्वप्रथम मुगल शासक था जिसने जिसने भारत में बादशाह की पदवी धारण की, और जबकि उसके पूर्ववर्ती मुस्लिम शासक सुल्तान की पदवी से ही संतुष्ट थे। पहले आपने जितने भी मुस्लिम शासकों के बारे में पढ़ा होगा वो सुल्तान कहलाते थे, लेकिन इसने बादशाह की पदवी धारण की, अब ये बादशाह कहलाने लगा।
अगर हम लोग मुगल मुगल राजत्व के सिद्धांत की बात करें तो मुगल राजत्व सिद्धांत सूफी तुर्की मंगोल परंपरा पर था, पर आधारित। किस पर? तुर्की मंगोल परंपरा पर आधारित था। बाबर ने बादशाह की उपाधि धारण की थी, अतः शासकों ने खलीफा के आधिपत्य से स्वयं को मुक्त यानी कि फ्री रखा था। मुगल राजत्व का मूलाधार शरीयत यानी कि कुरान हदीस का सम्मित समिति नाम था और बाबर ने राजत्व के संबंध में कहा था कि बादशाही से बढ़कर कोई बंधन नहीं है, बादशाह के लिए एकांतवास या आलसी जीवन उचित नहीं है। और दिल्ली के सुल्तानों की भांति मुगल बादशाह भी राजत्व के देवी सिद्धांत में विश्वास करते थे और आप देखेंगे स्वयं को पृथ्वी पर ईश्वर की छाया अथवा प्रतिनिधि हुमायूं मानते थे। एक तरह से कहने का मतलब उनका यही रहता है कि ईश्वर ने, ऊपर वाले ने उन्हें आपकी सेवा के लिए इस तरह से भेजा हुआ है, अपने आप को इस तरह से पेश ही करते थे। अबुल फजल के अनुसार ईश्वर की दृष्टि में राजत्व से उच्चतर कोई सम्मान नहीं है। यदि राजत्व ना होता तो संघर्ष के तूफान का कभी अंत ना होता और ना ही स्वार्थी आकांक्षाएं आकांक्षाएं ही समाप्त होती। राजत्व ईश्वर से निकला हुआ प्रकाश है तथा विश्व को आलोकित करने वाली सूर्य किरण है। और अकबर का राजत्व सोलह एकुल पर आधारित था। किसका? अकबर का। इसकी व्याख्या अबुल फजल ने की थी। और जहांगीर भी बादशाह अथवा राजत्व को एक देवीय देन स्वीकार करता था और तथा सोलह एकुल सोलह एक कुल में विश्वास करता था। शाहजहां भी राजत्व के देवीय सिद्धांत में विश्वास प्रकट करता था। औरंगजेब ने सोलह कुल की नीति का पालन नहीं किया और आप देखिए कि यही वो शासक था, समझ रहे हैं आप लोग, जिसके कारण आज भी विवाद बना हुआ है। उसने राजतंत्र को इस्लाम से जोड़ा। उसने घोषित किया कि उसका उद्देश्य दार उल हर्ब को दार उल इस्लाम बनाना था। अभी तक आप देखेंगे जो भी शासक रहे हैं, बाबर के बारे में थोड़ा बहुत मिलता है कि इसने कट्टरता दिखाई, लेकिन अकबर के समय में आप देखेंगे कि सभी अपना अपना धर्म मान सकते थे। लेकिन जब औरंगजेब आया तो इसने अपने शासन में धर्म का सहारा लेना शुरू किया। कई विद्वान ऐसा भी कहते हैं कि एक तरह से अपना, एक तरह से आप देखिए अपने धर्म में अपने उलेमा जो भी धर्म गुरु थे उनकी नज़रों में उठने के लिए इस तरह का उसने नीति अपनाई हुई थी और एक तरह से राजनीतिकरण कह लीजिए आप लोग। मुगल प्रशासन प्रशासन सैन्य शक्ति पर आधारित एक केंद्रीकृत व्यवस्था थी जो नियंत्रण और संतुलन पर आधारित थी। मुगल मुगल प्रशासन भारतीय तथा आभार आभारतीय तत्वों का मिश्रण था अथवा दूसरे शब्दों में सचमुच में यह भारतीय वातावरण में ईरानी अरबी शासन पद्धति थी। और मुगल कालीन प्रशासन में अधिकारों का बंटवारा सूबेदार और दीवान के बीच मिस्र के शासकों द्वारा अपनाई गई शासन प्रणाली पर आधारित था। और राजत्व प्रणाली की दो पद्धतियां अति प्राचीन हिंदू तथा अरबी मध्य एशिया से ग्रहण की गई थी।
फिर आप देखेंगे केंद्रीय प्रशासन आता है। मुगल साम्राज्य चूंकि पूर्णतः केंद्रीकृत था, इसलिए बादशाह की शक्ति असीम होती थी, यानी कि सबसे शक्तिशाली बादशाह ही हुआ करता था। बादशाह राज्य का प्रमुख संचालक, प्रधान सेनापति और न्याय का प्रमुख स्रोत था। फिर भी प्रशासन की गतिविधियों को चलाने के लिए एक मंत्री परिषद भी रखी हुई थी। मंत्री परिषद के लिए विजारत शब्द का प्रयोग किया जाता था। ये भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है कि विजारत शब्द का संबंध किससे था, तो मंत्री परिषद से इसका संबंध था। और आप देखेंगे कि साम्राज्य की शासन व्यवस्था में सहयोग देने के लिए केंद्र में निम्नलिखित अधिकारियों की व्यवस्था थी, जैसे वकील। बादशाह के पश्चात साम्राज्य का सबसे महत्वपूर्ण पद वकील था, जो प्रशासन के अधिकारियों में सर्वोच्च था। वकील का शाब्दिक अर्थ, अर्थ है प्रतिनिधि अथवा बादशाह का प्रतिनिधि जो उसके सभी अधिकारों का उपयोग कर सके। और बाबर और हुमायूं के समय वजीर का पद बहुत अधिक महत्वपूर्ण था। अकबर के काल में मुगल प्रधानमंत्री को वकील कहा जाने लगा था और अकबर के काल में बैरम खां वकील ने इस पद का दुरुपयोग किया था। और अकबर ने बैरम खां के पतन के, का, के बाद अपने शासन के आठवें वर्ष एक नया पद दीवान ए वजारत ए कुल की स्थापना की थी। किसने? अकबर ने, जिसे राजस्व एवं वित्तीय मामलों के प्रबंधन का अधिकार प्रदान किया गया था। धीरे धीरे अकबर ने वकील के एकाधिकार को समाप्त करके उसके अधिकारों को दीवान, मीर बख्शी और मीर शमा और सद्र उस सुदूर में बांट दिया था। जो पहले आप देखिए कि उसके जो अधिकार वकील के पास अकेले हुआ करते थे, आगे चलकर अकबर के समय क्या करता है कि इसके अधिकारों को बांट देता है। दीवान, मीर बख्शी और मीर समा और सद्द उस सुदूर में इनका बंटवारा कर देता है। उसके बाद यह पद केवल सम्मान का पद रह गया जो शाहजहां के समय तक चलता रहता है। और अकबर के काल में केवल चार ही मंत्री परिषद थे, वकील, दीवान जिसे वजीर भी कहते हैं, मीर बख्शी और सद्र। फिर आप देखेंगे दीवान की बात आती है या वजीर की, यह वित्त एवं राजस्व राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी हुआ करता था। ये पूछ लेगा, इस तरह से भी पूछ लेता है कि दीवान या वजीर का संबंध किससे था, तो याद रखिए वित्त एवं राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी होता था। इसके अतिरिक्त अन्य सभी विभागों पर भी उसका प्रभाव होता था। सम्राट की अनुपस्थिति में वह शासन के साधारण कार्यों की को बादशाह की ओर से देखता था और इनकी नियुक्ति इनकी वित्तीय योग्यता पर की जाती थी और दीवान की सहायता के लिए अन्य अधिकारी भी हुआ करते थे। इसमें आप देखेंगे दीवान ए खालिसा, दीवान ए खालिसा शाही भूमि की देखभाल करने वाला अधिकारी कहलाता था। दीवान ए तन ये वेत, वेतन तथा जागीर की देखभाल करता था। मुस्तोफी ये आय व्यय का निरीक्षक था। मुशरिफ ये महालेखाकार था। दीवान ए वयूतात ये विभिन्न कारखानों के आय व्यय का ब्यौरा रखता था। मुगल शासकों के काल में वजीर ए दीवान अकबर, मुजफ्फर खां तुर्बती, राजा टोडरमल और एवाज शाह मंसूर, ये आप देखेंगे कि वजीर ए दीवान हुआ करते थे अकबर के समय। जहांगीर के समय आप देखेंगे इतमद्दौला, शाहजहां के समय देखेंगे सादुल्ला खां और औरंगजेब के समय देखेंगे आसा आसद खां। सर्वाधिक समय तक दीवान रहा, ये इकतीस सालों तक रहा। कितने? इकतीस सालों, एक लंबे समय तक इसने इस पद पर रहा। मीर बख्शी, आप देखेंगे यह सैन्य विभाग का सर्वोच्च अधिकारी होता था। कौन? मीर बख्शी। इस पद का विकास अकबर के काल में शुरू हुआ था और इसका प्रमुख कार्य सैनिकों की भर्ती, उनका हुलिया रखना, रसद प्रबंधन, सेना में अनुशासन रखना और सैनिकों के लिए हथियारों और हाथी घोड़ों के का प्रबंधन करना मीर बख्शी का काम हुआ करता था। इसके अतिरिक्त यह शाही महल की सुरक्षा का उत्तरदायित्व भी वहन करता था। मुगल काल में मीर बख्शी सैन्य मंत्री होने पर भी वह ना तो सेना नायक था और ना ही सेना ना ही स्थायी वेतन अधिकारी। मीर बख्शी के दो सहायक थे, एक आप देखेंगे बख्शीए हुजूर और बख्शीए शाह गिर्द पेशा। और प्रांतों में वाक्या वाकया निवीस सीधे मीर बख्शी को सूचना देते थे। और एक तरह से आप कहिए, एक तरह से सेना अध्यक्ष कह लीजिए उस समय का आप लोग, ठीक है, रक्षा मंत्री कह लीजिए आप लोग। फिर आप देखेंगे मीर ए समा, इसका प्रमुख कार्य घरेलू मामलों का प्रबंधन देखना होता था। वह सम्राट के परिवार, महल तथा उसकी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति करता था। यह पद बहुत ही विश्वासी व्यक्ति को दिया जाता था और मीर ए समा के पास साम्राज्य के अंतर्गत आने वाले कारखानों के संगठन और प्रबंधन का स्वतंत्र प्रभार होता था। और इसके अंतर्गत आने वाले अन्य अधिकारी थे दीवाने वयुतात, मुशरिफ, दरोगा और तहसीलदार। दस्तूर उल अमल में मीर ए समा को व्यय का अधिकारी कहा जा गया। औरंगजेब के काल में इसे खाने समा कहा जाने लगा था। फिर आप देखेंगे सद्द उस उस सुदूर सद्द एकुल, इसका काम क्या करता था? ये यह धार्मिक मामलों में बादशाह का सलाहकार हुआ करता था, सलाह देख देता था एक तरह से, किसे? बादशाह को। उसका प्रमुख काम दान पुण्य की व्यवस्था करना, धार्मिक शिक्षा की व्यवस्था करना, विद्वानों को कर मुक्त भूमि वजीफा प्रदान करना, इस्लामी कानूनों के पालन की समुचित व्यवस्था करना। और सद्द उस सुदूर को शेख उल इस्लाम भी कहा जाता था। क्या? शेख उल इस्लाम भी उसे कहते थे। सद्द उस सुदूर को कभी-कभी मुख्य काजी का पद भी दिया जाता था, अर्थात जब वह न्याय विभाग के प्रमुख के रूप में कार्य करता था तब उसे काजी उल कुजात कहा जाता था। और सद्द दान में दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि का भी निरीक्षण करता था। इस भूमि को सयूर गल या फिर मदद ए मास कहा जाता था। और 1578 में प्रांतों में भी सद्द नियुक्त किए जाने लगे थे और जिससे इस केंद्रीय सद्द का एकाधिकार समाप्त हो गया। और मुगल काल का सर्वप्रथम सद्द शेख गदाई था, जिसने जिसे बैरम खान ने अपने संरक्षण में संरक्षण काल में बनवाया था।
फिर आप देखेंगे मध्य का मुगल कालीन अन्य उच्च उच्च अधिकारी हुआ करते थे, जैसे मुहतसिब, ये सार्वजनिक आचार नियंत्रक हुआ करता था। प्रजा के नैतिक चरित्र की देखभाल हेतु औरंगजेब द्वारा मुहतसिबों की नियुक्ति की गई थी और इसका मुख्य कार्य शरीयत के प्रतिकूल काम करने वालों को रोकना तथा आम जनता को दुष्चरित्रता से बचाना था। कभी-कभी इसे मापतौल के पैमाने की देखभाल करने और वस्तुओं के मूल्य को निश्चित करने का उत्तरदायित्व भी दिया जाता था। एक तरह से आप देखिए बाजार को देखना, आज भी आप देखिए कि ठग होती है तो आज उतनी अच्छी व्यवस्था नहीं है। आप सोचिए उस समय इतनी व्यवस्था हुआ करती थी कि एक तरह से आप देखिए कि माप तोल की पैमाने की देखभाल करें कि कहीं किसी को कम तो नहीं मिल रहा है। फिर आप देखेंगे मुख्य काजी, काजी उल कुजात, क्या? काजी उल कुजात। मुगल बादशाह सभी मुकदमों का निर्णय स्वयं नहीं कर सकते थे, इसलिए उसने राजधानी में एक मुख्य काजी, मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया था, जो मुस्लिम कानून के अनुसार न्याय करता था। एक तरह से आप सोचिए कि सुप्रीम कोर्ट हर निर्णय का देखभाल नहीं कर सकता है, इसीलिए आप देखते हैं कि नीचे भी हाई कोर्ट होते हैं, निचली अदालतें होती हैं, तो उसी तरह से आप कह सकते हैं। और याद रखिए मुस्लिम कानून के अनुसार ये न्याय करता था और इसकी सहायता के लिए मुफ्ती नियुक्त होते थे जो कानून की व्याख्या करते थे और उसी के आधार पर मुख्यमंत्री निर्णय देता था। फिर आप देखेंगे दी, दीवान वेतन, यह वेतन और जागीरों से संबंधित मामलों का निपटारा करता था। इसे युद्ध के अवसर पर छोड़कर सामान्यतः सेना की को वेतन बांटने का अधिकार होता था। दरोगा ये डाक चोरी चौकी, दरोगा ये डाक चौकी गुप्तचर विभाग का प्रमुख हुआ करता था। यह इसके साथ साथ पत्र व्यवहार का भी प्रभारी प्रभारी होता था। आप सोचिए कि उस समय भी गुप्तचर व्यवस्था थी कि कहीं हमारे ही आप देखिए तख्ता पलटना हो जाए, कुछ हमारे राज्य में षड्यंत्र न चल रहा हो, इसका भी तो ध्यान रखते थे उस समय के साथ साथ। मीर बहर यह जल सेना का प्रधान होता था और इसका मुख्य प्रमुख कार्य शाही नौकाओं की देखभाल करना था। फिर आप देखेंगे मीर ए तोजक, मीर ए तुजुक यह धर्मानुष्ठान का अधिकारी था और इसका कार्य धार्मिक उत्सवों आदि का प्रबंधन प्रबंध करना था। फिर आप देखेंगे वाकिया नवीस यह समाचार लेखक होता था जो राज्य के सारे समाचारों से केंद्र को अवगत कराता था। फिर आप देखेंगे खुफिया नवीस यह गुप्त पत्र लेखक होते थे जो गुप्त रूप से केंद्र को महत्वपूर्ण खबरें उपलब्ध कराते थे। और स्वानिध निगार ये समाचार लेखक होते थे। फिर आप देखेंगे वितिकची, वितिकची ये अकबर ने अपने शासनकाल के 19वें वर्ष दरबार की सभी घटनाओं एवं खबरों को लिखने के लिए इनकी नियुक्ति की थी। और इसके अतिरिक्त यह प्रांतों की भूमि एवं लगान संबंधी कागजात तैयार करता था और यह अमल गुजार के अधीन कार्य करता था। फिर आप देखेंगे मुशरिफ लेखाधिकारी, यह राज्य की आय व्यय का लेखा जोखा रखता था। मुस्तोफी लेखा परीक्षक, यह मुशरिफ द्वारा तैयार आय व्यय की लेखा जोखा की जांच करता था।
आमिल अकबर ने अपने शासन के अठारहवें वर्ष गुजरात, बिहार, बंगाल को छोड़कर संपूर्ण उत्तर भारत में एक एक करोड़ एक करोड़ दाम आय वाले परगनों की मालगुजारी वसूलने के लिए नियुक्त किया था। किसे? आमिल को। और इसे जनसाधारण में करोड़ी कहा जाता था। क्या? करोड़ी कहा जाता था। फिर आप देखिए प्रांतीय प्रशासन। मुगलकालीन प्रांतीय शासन केंद्रीय शासन का ही प्रतिरूप था और प्रशासन की दृष्टि से मुगल साम्राज्य सूबों, प्रांतों में और सूबा सरकारों, जिलों में और सरकारों को परगनों में और आप देखेंगे परगनों को गाँव में बांटा गया था। एक तरह से आप सोचिए कि पहले दिल्ली हो गई राजधानी, आप देखते हैं फिर राज्यों में, फिर आप देखते हैं जिला हो जाते हैं, तहसील हो जाते हैं, फिर आप देखते हैं गाँव हो जाते हैं। तो इस इसी तरह से आप लोग उस समय भी समझ लीजिए। समझने के लिए कुछ भी किसी भी तरह से आप समझ सकते हैं। मुगल काल, मुगलकालीन सूबों की संख्या अगर आप देखें तो ये शासक का नाम हो गया, सूबों की संख्या हो गई, नवीनतम जुड़े जुड़े सूबे हो गए। अकबर के समय बारह सूबे आईने अकबरी में वर्णित हैं और बारह प्लस तीन पंद्रह यानी कि तीन बरार, खानदेश और अहमदनगर जुड़ गए थे। वहीं जहांगीरी के समय आप देखें तो पंद्रह सूबे थे। कांगड़ा को जीतकर लाहौर सूबे में मिलाया जो पहले से ही एक सूबा था। इस प्रकार इनकी संख्या पूर्ववत पंद्रह ही रही। फिर आप देखेंगे शाहजहां के समय अठारह हो जाते हैं, तीन आप देखेंगे और जोड़े गए, कश्मीर, थट्टा और उड़ीसा जो अकबर के समय में क्रमशः लाहौर, मुल्तान और बंगाल सूबों में सम्मिलित थे, को स्वतंत्र सूबा बना दिया गया था। एक तरह से आप सोचिए कि राज्य पहले थे, क्या थे? राज्य थे। फिर उन्हें आप देखिए कि क्या हो जाए और तीन राज्य बांट कर बना दें। जैसे आपने देखा है कि क्या हो गया था, पहले तेलंगाना आप देखते हैं कि आंध्र प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था, आंध्र प्रदेश से अलग करके एक नया राज्य तेलंगाना बना दिया था। तो जो पद, पहले पंद्रह सूबे थे उन्हीं में से तीन को अलग करके तीन स्वतंत्र सूबे बना दिए गए। ये शाहजहां के समय हुआ। औरंगजेब के समय आप देखेंगे बीस या अथवा इक्कीस सूबे, दो बीजापुर और आप देखेंगे सोलह सौ छियासी में और गोलकुंडा को सोलह सौ सतासी में बना दिया गया। उत्तर भारत के सूबे देखें तो चौदह, इसमें आगरा, दिल्ली, इलाहाबाद, अवध, अजमेर, गुजरात, बिहार, बंगाल, काबुल, लाहौर, मुल्तान, मालवा, कश्मीर, उड़ीसा, थट्टा, इसे सिंध भी कहते थे। वहीं अगर आप दक्षिण भारत के सूबे देखें तो छह, खानदेश, बरार, अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, संभाजी द्वारा अधिकृत क्षेत्र, अफगानिस्तान का क्षेत्र एक सूबा था, ठीक है। और अकबर के काल में केवल चार ही मंत्री परिषद होते थे, वकील, दीवान या फिर इसे आप लोग वजीर कहते थे, मीर बख्शी और सद्द उस सुदूर। मीर ए समा पद अकबर के समय में ही स्थापित हुआ था, किंतु यह मंत्री पद नहीं था। और किंतु आप देखेंगे कि बाद में मंत्री पद बन गया और इतना महत्वपूर्ण हो गया कि इसे वजीर पद प्राप्त करने की अंतिम सीमा माना जाने लगा था।
फिर आप देखेंगे सर्वप्रथम अकबर ने प्रांतीय प्रशासन के लिए एक नया और विस्तृत आधार प्रस्तुत किया। प्रांतीय शासन का प्रमुख अधिकारी सूबेदार, इसे आप लोग सिपह सलार गवर्नर था और उसे सूबे के संपूर्ण सैनिक एवं असैनिक अधिकार प्राप्त थे। और 1586 में अकबर ने सूबों में एक नया परिवर्तन करते हुए एक नया पद दीवान सृजित किया था, दीवान बनाया हुआ था पद, जो सूबेदारों की शक्ति पर नियंत्रण रखता था और दीवान सूबे का वित्त अधिकारी होता था। वह ओहदे में सूबेदार से नीचे होता था और किंतु वह सूबेदार का मतहत नहीं होता था। वह सीधे शाही दीवान के प्रति उत्तरदायी होता था और प्रांतीय दीवान का कार्य सूबे में वित्त एवं राजस्व का कार्य, राजस्व का कार्य देखता था, देखना था, जबकि सूबेदार कार्यकारिणी का प्रमुख हुआ करता था। और दीवान ए सूबा का प्रभाव कार्य भू राजस्व एवं अन्य करों की वसूल कर, वसूली करना, आय व्यय का हिसाब रखना, सूबे की आर्थिक स्थिति की सूचना केंद्रीय सरकार को देना और साथ ही साथ दीवान धन अथवा लगान संबंधी मुकदमों का निर्णय करना था। प्रांत में एक बख्शी भी होता था जो केंद्रीय मीर बख्शी के अनुरोध पर शाही दरबार द्वारा नियुक्त किया जाता था और प्रांतीय बख्शी को वाकिया निगार के रूप में भी कार्य करना होता था, वाकिया नवीस के रूप में। और इस रूप में वह सूबे की समस्त जानकारी केंद्र को देता था और प्रांत में एक सद्य भी होता था। सद्य तथा प्रांतीय काजी के पद कभी-कभी एक ही व्यक्ति को दे दिए जाते थे। अतएव सद्य की दृष्टि से वह प्रजा की नैतिक चरित्र तथा इस्लाम धर्म के कानूनों के पालन की व्यवस्था करता था और काजी की दृष्टि से न्याय करता था और कोतवाल सूबे की राजधानी तथा बड़े-बड़े नगरों में कानून एवं व्यवस्था की देखभाल भी करता था। फिर आप देखेंगे सरकार जिलों का प्रशासन, क्या सरकार जिलों का प्रशासन? तो मुगल काल में सरकार जिलों में फौजदार, आमिल, कोतवाल और काजी इत्यादि महत्वपूर्ण अधिकारी होते थे। फौजदार सरकार जिले का मुख्य प्रशासक होता था और इसका मुख्य कार्य सरकार में कानून व्यवस्था बनाए रखना, चोर लुटेरों से जनता की रक्षा करना और इसके अतिरिक्त उसे राजस्व उगाही में अमल गुजार की सहायता करना पड़ता था। इसके अतिरिक्त अमल गुजार या फिर आमिल सरकार का वित्त अधिकारी होता था, उसका कार्य लगान वसूल करना और कृषि एवं किसानों दोनों की देखभाल करना भी था। अन्य अधिकारी भी देख लीजिए, वितिकची ये अमल गुजार के अधीन एक लिपिक था, उसे भूमि और लगान संबंधी कागज तैयार करना होता था। किसे? विति-, वितिकची को, ठीक है। और कोतवाल, ये आप देखेंगे कि इसकी नियुक्ति मीर आतिश की सिफारिश पर केंद्र सरकार द्वारा की जाती थी। इसका मुख्य कार्य नगर में शांति एवं सुरक्षा स्थापित करना था। स्वच्छता, स्वच्छता एवं तथा सफाई व्यवस्था करना भी इसी का काम होता था। खजानदार सरकार के खजाने का, खजाने का संरक्षक हुआ करता था ये।
ठीक है। काजी ए सरकार, काजी ए सरकार, इसकी नियुक्ति काजी ए सूबा की संस्तुति संस्तुति पर सद उस सुदूर द्वारा की जाती थी और इसका कार्य मुकदमों न्याय का फैसला करने का था। किसका? काजी, काजी ये सरकार का। फिर आप देखेंगे परगने का प्रशासन, प्रत्येक सरकार कई परगनों में भी बटा था। परगने के प्रमुख अधिकारी इस तरह थे। सिकरदार, सिकदार परगने का मुख्य अधिकारी, इसका कार्य शांति व्यवस्था का संरक्षण और भू राजस्व में आमिल की, आमिल की सहायता करना होता था। आमिल परगने का वित्ताधिकारी होता था, कार्य लगान वसूल करना इसका काम था या फिर भू राजस्व प्रशासन से संबंध जुड़ा हुआ था। कानूनगो, ये आप देखें परगने के पटवारियां का प्रधान होता था, वह लगान एवं कृषि संबंधी सभी कागजात तैयार करता था। ये आप लोगों ने गांव में सुना होगा, कुछ समय तक कानून, कानूनगो के बारे में काफी चर्चा रहती थी, पटवारी के ऊपर हुआ करता था। कारकुन परगने के क्लर्क होते थे जो लिखा पढ़ी का काम करते थे। कार सरकार के वित्तिकची के समान होता था इसका। अकबर ने अपने शासन के अठारहवें वर्ष प्रत्येक परगने में जिसकी मालगुजारी एक करोड़ दाम यानी कि आप देखें पच्चीस हजार रुपये थी, एक आमिल नियुक्त किया था जिसे जनसाधारण में करोड़ी कहा जाता था। शाहजहां ने प्रत्येक परगने में मालगुजारी निर्धारण के लिए परगना अमीन की नियुक्ति की थी। किसने? शाहजहां ने। ग्राम प्रशासन की बात करें तो गांव का मुख्य अधिकारी ग्राम प्रधान होता था। आज भी आप देखते हैं कि गांव का प्रधान होता है ना, जिसे आप लोग कई जगह प्रधान करते हैं, सरपंच कहते हैं, जिसे खुद चौधरी मुकद-, मुकद्दम कहा जाता था। चौधरी भी आप लोग देखेंगे, उसकी सहायता के लिए पटवारी होता था। और मुगल काल में परगनों के अंतर्गत आने वाले गांव को मावदा या फिर दीह कहा जाता था। मावदा या दीह के अंतर्गत आने वाली छोटी-छोटी बस्तियों को नांगला कहा जाता था। शाहजहां के शासनकाल में परगना और सरकारों जिला के बीच एक और इकाई का निर्माण किया गया जिसे चकला कहा जाता था और जिसके अंतर-, अंतर्गत कुछ परगने आते थे। फिर आप देखेंगे नगर, किला और बंदरगाहों का प्रशासन। नगर, किला और बंदरगाहों का प्रशासन, इसके लिए निम्न अधिकारियों की नियुक्ति की गई थी। कोतवाल ये नगर प्रशासक था और नगर के लोगों के जान माल का रक्षक होता था ये। मुसद्दी ये आप देखेंगे बंदरगाहों के प्रशासन की देखभाल करता था। किलेदार एक किल, किसी किले का प्रधान अधिकारी हुआ करता था। शाही प्रशासन ये समा, सीमा शुल्क कार्यालय की देखभाल देखरेख करता था। फिर आप देखेंगे सैन्य प्रशासन, तो मुगल शासन तंत्र की स्थापना में सैनिक शक्ति का प्रमुख योगदान है, क्योंकि आप देखिए किसी भी राज्य को, किसी भी देश को चलाने के लिए सैन्य व्यवस्था तो होनी ही चाहिए, बिना सेना के क्या होने वाला है।
दूसरा चढ़ाई कर देगा तुरंत दूसरा राज्य। तो मुगल सेना विभिन्न प्रजा प्रजातियों की एक मिश्रित सेना थी, जिसमें ईरानी, तुरानी, अफगानी, भारतीय मुसलमान, मराठों सभी को भर्ती किया गया था। इसमें आप देखें कि हिंदू भी शामिल थे। सेना का गठन दशमलव पद्धति पर किया गया था। मुगल सैनिक सैन्य दल चार श्रेणियों में विभाजित थे। एक अधीनस्थ राजाओं की सेना, मनसबदारों की सैन्य टुकड़ियां और अहदी सैनिक, बादशाह के सैनिक भर्ती, वेतन, वस्त्र, घोड़े आदि राज्य की ओर से मिलते थे इन्हें। फिर आप देखेंगे दाखिली सैनिक, एक पूरक सैनिक, यज्ञ भर्ती यज्ञ भी बादशाह की ओर से, परंतु मनसबदारों की कमान में वेतन राज्य द्वारा दिया जाता था। मुगलों की विशाल सेना पैदल सेना, अश्वारोही सेना यानी कि घोड़े की, हस्त सेना, हाथी वाली सेना, नौसेना, तोपखाना आदि भागों में विभाजित थी, यानी कि एक शक्तिशाली सेना थी इनकी। पैदल सेना मुगल सेना की सबसे बड़ी शाखा थी। मुगल पैदल सेना में दो प्रकार के सैनिक होते थे, एक तो अहसाम सैनिक हथियारों से युद्ध करते थे और तथा सेहबंदी सैनिक ये मालगुजारी वसूलते थे। अश्वारोही सेना मुगल सेना का प्राण मानी जाती थी और इसमें भी दो प्रकार के सैनिक होते थे। वर्गीय राज्य की ओर से सैनिक साजो सामान इन्हें मिलता था। सिलेदार स्वयं साजे साज, आप देखें स्वयं साजे साज इनके सामान घोड़ा वस्त्र का प्रबंधन करते थे। सिलेदार को केवल युद्ध के अवसर पर ही नियुक्त किया जाता था। इसके अतिरिक्त अतिरिक्त भी कुछ अन्य घुड़सवार होते थे। दुअस्पा वह घुड़सवार जिसके पास दो घोड़े होते थे। सिंह अस्पा वह घुड़सवार जिसके पास तीन घोड़े होते थे। यक अस्पा जिसके पास केवल एक घोड़ा होता था। निम्न अस्पा दो सैनिकों के बीच एक घोड़ा होता था। तो ये भी आप समझ सकते हैं। हस्ती सेना का भी प्रयोग मुगल काल में होता था। इसके लिए पील खाना नामक विभाग संगठित किया गया था और मुगल काल में नौसेना को कोई सुव्यवस्थित संगठन नहीं था। बंगाल अभियान पंद्रह सौ बहत्तर में के बाद अकबर ने नौसेना के लिए एक पृथक विभाग स्थापित किया था जिसे नवारा कहा जाता था। इसके प्रमुख अधिकारी मीर बहर होता था। तोपखाना मुगल काल में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था और मुगल तोपखाने का शिलान्यास फारसी तोपची उस्ताद अली तथा मुस्तफ़ा खां के नेतृत्व में हुआ था। मुगल तोपखाने को दो भागों में बांटा गया, एक जिनसी भारी तोपें, दस्ती हल्की तोपें। और मुगल तोपखाने का प्रमुख अधिकारी मीर ए आतिश कहलाता था। तो इनके पास तोपें, बारूद भी आप देखिए फिर प्रयोग होने लगा। अब बात आती है न्याय व्यवस्था की, और न्याय व्यवस्था सबसे जरूरी रहती है। और मुगल बादशाह स्वयं राज्य का सबसे बड़ा न्यायाधीश होता था कि उसी के पास आप देखिए कि हर फैसला लेने का अधिकारी था या शक्ति थी। वह प्रत्येक बुधवार को अदालत में बैठकर निर्णय करता था और बादशाह के बाद काजी मुख्य न्यायाधीश होता था और उसकी सहायता के लिए मुफ्ती नियुक्त होते थे जो कुरान के कानून की व्याख्या करते थे। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये मुस्लिम शासक थे तो ये अपने कानून के हिसाब से दी आप देखेंगे व्याख्या करेंगे। काजियों की अदालत में अधिकांश धर्म संबंधी या संपत्ति संबंधी मुकदमे आया करते थे। अकबर ने अपने शासनकाल में हिंदू पंडितों को हिंदू मुकदमों का निर्णय करने के लिए नियुक्त किया। आप समझ रहे हैं, इसीलिए कहते हैं कि एक धर्मनिरपेक्ष शासक था। कौन? अकबर। यानी कि हिंदुओं के लिए आप देखिए अलग से ही उन्होंने हिंदू पंडितों को हिंदू मुकदमों के निर्णय के लिए नियुक्त कर दिया। जहांगीर ने श्रीकांत नामक एक हिंदू को हिंदुओं के मुकदमे का निर्णय करने के लिए जज नियुक्त किया था। अकबर को छोड़कर सभी मुगल बादशाहों ने इस्लामी कानून व्यवस्था को न्याय का आधार बनाया। अकबर एक तरह से आप देखिए कि सबसे अलग था। न्याय के क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण कार्य औरंगजेब द्वारा फतवा ए आलमगिरी का संकलन करवाना था। औरंगजेब राज राजकीय धर्मनिरपेक्ष कानून जवा जवाबित जारी कराने कराने से नहीं हिचकिचाया। उसने आदेशों को जवाबित ए आलमगिरी में संगीत किया गया। और आप देखिए जब धर्म का उपयोग अगर राज्य में न्याय व्यवस्था में होने लगे तो आप देखिए कि एक दूसरे धर्म के लोगों को लोगों के साथ भेदभाव होना स्वाभाविक सी बात होती है। मुगलकालीन मनसब एवं जागीर व्यवस्था अगर आप देखें तो मनसब एवं जागीर व्यवस्था, मनसब व्यवस्था के उद्देश्य राज्य को सैन्य दृष्टि से सुदृढ़ एवं सशक्त बनाना, शक्तिशाली बनाना, विरोधी भावनाओं को कम करना, एक विशेष वर्ग को राज्य प्रशासन में सम्मिलित कर उन्हें राज्य का एक अंग बनाना और राज्य के प्रति विभिन्न वर्गों की निष्ठा स्थापित करना मनसब व्यवस्था के उद्देश्य थे। और मनसब व्यवस्था की विशेषताएं अगर देखें तो यह मूल रूप से एक मध्य एशियाई व्यवस्था थी जिसका प्रेटा प्रणेता चंगेज खां था। कौन था? चंगेज खां था। यह एक स्तरीय व्यवस्था थी जिसके अंतर्गत अधिकारियों को दशमलव दशमलव प्रणाली के अनुसार पद प्रदान किए जाते थे। यह यह एक विशिष्ट प्रशासनिक व्यवस्था थी जिसका प्रचलन मुगल शासक अकबर द्वारा किया गया और उसके उत्तराधिकारियों द्वारा कुछ संशोधन के साथ यह व्यवस्था मुगल साम्राज्य की सैन्य व सिविल सेवाओं का आधार बनी। इसके अंतर्गत सेना, अमीर वर्ग एवं नागरिक अधिकारी शाही सेवा में काम कार्यरत थे। मनसाबदारी व्यवस्था के अंतर्गत वंशानुगत मनसाबदारों की नियुक्ति हुई। पदोन्नति और उनका निलंबन प्रत्यक्ष रूप से सम्राट द्वारा किया जाता था। यह व्यवस्था वंशानुगत नहीं थी तथा सम्राटों द्वारा इनके अधिकारों एवं सीमाओं में परिवर्तन भी किया जाता था। और यह एक सार्वजनिक व्यवस्था थी और व्यक्ति अपने व्यक्तिगत गुणों एवं साम्राज्य के प्रति निष्ठा के आधार पर मनसब प्राप्त कर सकता था। मनसब कोई पदवी या पद संज्ञा नहीं थी। ये पित्युत पित्युत इसके, इससे मुगल प्रशासनिक सेवा अनुक्रम में किसी व्यक्ति या अमीर की स्थिति का बोध होता था। यह एक द्वैध व्यवस्था थी। इसके अंतर्गत जात एवं सवार पद प्रदान किए जाते थे और जात से मनसबदार के वेतन और पद स्थिति का बोध होता था और सवार पद से घोड़ सवार दस्ते की संख्या का बोध होता था। यह व्यवस्था 1577 में लागू हुई थी। कब? 1577 में। और इस मनसबदारी व्यवस्था में में पंद्रह सौ पंचानवे में कुछ परिवर्तन लाया गया और इन मनसबदारों को तीन वर्गों में विभाज वर्गों में वर्गीकृत किया गया। कौन कौन से? वैसे मंदा मनसबदार जिनका सवार पद जात पद के बराबर था, वैसे मनसबदार जिनका सवार पद क्या सवार पद जात का आधा या उससे अधिक था, वैसे मनसबदार जिनका सवार पद जात के आधे से कम होता था। तो ये भी व्यवस्था थी। और इन मनसबदारों व्यवस्था में एक और वर्गीकरण किया गया था। मनसबदारों को पुनः तीन वर्गों में बांटा गया था। इसमें आप देखें पांच या उससे कम के मनसबदार ये मनसबदार ही कहलाते थे। 500 से लेकर 2500 तक के मनसबदारों को अमीर कहा जाता था। 2500 से आप देखेंगे अधिक के मनसबदारों को उमरा कहलाते थे। और 5000 से ऊपर के पद राजकुमारों के लिए आरक्षित होते थे। किन के लिए? राजकुमारों के लिए। और इसके इस व्यवस्था के अंतर्गत दाग और दाग और चेहरा का प्रचलन हुआ। शाही अधिकारियों की पद श्रेणी मरातिब निश्चित हुए। दाग और चेहरा प्रथा के अंतर्गत सैनिकों का हुलिया दर्ज होता था और घोड़े को विशेष चिन्ह से चिन्हित किया जाता था। अधिकारियों द्वारा सैनिकों अथवा घोड़ों का निरीक्षण भी किया जाता था। पद श्रेणी यानी कि मरातिब के अंतर्गत दाह विस्ती दस से पंच हजारी पांच हजार तक की श्रेणियां स्थापित की गई थी और प्रत्येक के लिए वेतन निश्चित किया गया था। बिना वेतन के क्या होने वाला है। और मनसबदारों की मृत्यु के पश्चात मुतालबा प्राप्त किया जाता था अथवा शेष धन को मनसबदारों के संबंधी या रिश्तेदारों को दे दिया जाता था। मनसबदारों को किसी महत्वपूर्ण मुहिम अभियान पर जाते समय उनके उनके सवार पद में अतिरिक्त वृद्धि कर दी जाती थी और जिससे जिसे मसरूत कहा जाता था। घुड़सवारों की संख्या बढ़ाई जाती थी और इस व्यवस्था का एक महत्वपूर्ण पहलू दाहे बिस्ती अर्थात दस सैनिकों की टुकड़ी पर बीस या बाईस घोड़े को रखा जाता था। एक घोड़ा वाला सवार नीम सवार कहलाता था। नगद वेतन धारक नकदी कहलाते थे और तनख्वाह के रूप में जिसे जागीर दी जाती थी उसे जागीर या तनख्वाह भी कहा जाता था। मनसबदारों के वेतन में कटौती का भी उल्लेख मिलता है। इसे दो दामी कहा जाता था और अर्थात प्रति रुपया दो दामों की कटौती की जाती थी। और दक्की दक्कनी मनसबदारों के वेतन में सबसे अधिक कटौती की जाती थी।
फिर आप देखेंगे मनसन मनसब व्यवस्था में परिवर्तन। जहांगीर द्वारा इसमें दो अस्पा, सिंह अस्पा की व्यवस्था की गई और इसके अंतर्गत सवारों की संख्या में वृद्धि की गई तथा बगैर जात और सवार पद बढ़ाए मनसबदारों को अधिक सैनिक रखने की अनुमति दी गई और इस व्यवस्था से राजकोष पर भी कोई भार नहीं बढ़ा और तथा आप देखेंगे सैन्य शक्ति और सुदृढ़ हुई। फिर आप देखेंगे शाहजहां द्वारा एक तिहाई एक चौथाई का नियम लाया गया और सैनिकों की संख्या में कमी कर दी गई तथा मनसबदारों के उत्तरदायित्व को कम कर दिया गया, उनके वेतन में कटौती की गई और इस व्यवस्था का उद्देश्य संसाधनों को सुरक्षित एवं व्यय को कम करना था। हिंदुस्तान में जो मनसबदारों की नियुक्ति होती थी उनके लिए एक तिहाई और एक चौथाई जो हिंदुस्तान से बाहर नियुक्त होते थे उनके लिए एक पांचवा भाग वेतन का प्रावधान था। फिर आप देखेंगे शाहजहां द्वारा महीना की भी व्यवस्था की गई, उसके द्वारा चार माही से दस माही का प्रचलन किया गया। मनसबदारों के उत्तरदायित्व में भी कमी की गई, जो मनसबदार नगद वेतन पाते थे उन पर भी यह नियम लागू होता था और इससे वेतन में कटौती की गई। अब जागीर व्यवस्था की अगर विशेषताएँ देखें आप लोग तो यह व्यवस्था भी मनसबदारी व्यवस्था से जुड़ी हुई थी और मनसबदारों को वेतन के रूप में जागीर दिए जाने से इस व्यवस्था का उदय हुआ। और वैसे मनसबदार जिन्हें वेतन के रूप में जागीर दी जाती थी जागीरदार कहलाते थे। और मुगलकालीन जागीरदारी एकता की वास्तविक स्थिति की अपेक्षा विशुद्ध रूप से केवल भू राजस्व को सौंपना मात्र अधिन्यास ही था। यह कभी भी निश्चित क्षेत्रीय इकाई नहीं थी और अधिन्यास की सुविधा को छोड़कर इसका प्रशासनिक इकाइयों जैसे सरकार, परगना से कोई संबंध नहीं था। और इस व्यवस्था के अंतर्गत एक निश्चित भूभाग का जामा सुनिश्चित किया गया था तथा उस क्षेत्र का जामा दामी तैयार किया जाता था और इस प्रकार के राजस्व निर्धारण को जामा कहते थे। और जामा में आप देखेंगे भू राजस्व के अलावा अन्य कर भी सम्मिलित होते थे, अन्य कर भी सम्मिलित होते थे। जागीर कोई सुनिश्चित इकाई नहीं थी। जागीरदारों को भी जो अधिकार मिले थे वे स्थायी नहीं थे, उनका स्थानांतरण भी होता था। यह व्यवस्था अनुवांशिक नहीं थी, लेकिन व्यवहार में जागीरदारों के पुत्रों को प्रदान कर दिया जाता था। और इस व्यवस्था के अंतर्गत जागीरदारों को भूमि पर कोई अधिकार नहीं दिया जाता था। वे सिर्फ भू राजस्व एवं अन्य राजस्व वसूल कर सकते थे और भूमि पर अधिकार किसानों का ही होता था। भूमि से जुड़े लोगों को ही जो अधिकार थे वे प्रभावित नहीं होते थे और ना उनसे कोई कटौती की जाती थी। और इस व्यवस्था के अंतर्गत जागीरदार सिर्फ उन्हीं करों को वसूल कर सकते थे जिन करों की वसूली का अधिकार उन्हें दिया गया होता था। इस व्यवस्था की देखरेख के लिए शाही अधिकारी नियुक्त होते थे और वे स्थानीय प्रशासन में भी मदद करते थे। और जागीरदारों को कोई न्यायिक और प्रशासनिक अधिकार नहीं होते थे, परंतु कभी-कभी बड़े जागीरदारों को पुलिस अधिकार प्रदान जरूर कर दिए जाते थे। धीरे-धीरे जागीरदार शक्तिशाली होते गए और औरंगजेब के काल तक ये एक फौजी शक्ति बन गए। जागीरदारों की मृत्यु के बाद आवंटित जागीर सम्राट को पुनः लौटा दी जाती थी और सामान्यतः राज्य अधिकारी जागीरदार की मृत्यु के पश्चात उसकी संपत्ति पर अधिकार कर लेते थे और मुतालिब की कटौती के बाद शेष संपत्ति उसके उत्तराधिकारियों में को लौटा देते थे। और जागीरदारों के स्थानांतरण तथा जागीरदारों के स्थानीय संबंधों से पूर्ण पृथक्कीकरण ने कृषक वर्ग के अत्यधिक शोषण को प्रोत्साहित किया और जमींदारों पर भी दबाव कायम कर दिया और अत्यधिक शोषण एवं असंतोष ने कृषकों को सम्राट के विरोध में विरोध में विद्रोह करने के लिए उन्हें उत्तेजित किया और जाटों, सिखों और सतनामियों द्वारा किए गए विद्रोह ऐसे ही विद्रोह थे। और एक बात आप सभी जानते हैं कि किसानों का शोषण हमेशा हुआ है, समझ रहे हैं आप? अंग्रेजों के समय देख लीजिए या उनसे पहले जो भी शासक रहे उनके समय देख लीजिए। मनसब जागीर व्यवस्था का महत्व अगर आप देखें तो ये जरूर पॉइंट याद रखिएगा, हो सकता है क्वेश्चन आपसे लिखित परीक्षा में भी पूछ ले या प्रीलिम्स में पूछ ले। राज्य का एकीकरण संभव हो सका इससे, भू राजस्व संसाधन का वितरण हो पाया, राजस्व तंत्र के तहत जागीरदार वर्ग का सृजन हुआ, भूमि से जुड़े लोगों अर्थात किसानों से सीधा संबंध बन सका, एक सक्षम संगठित एवं निष्ठावान वर्ग का सृजन हुआ, सैन्य शक्ति एवं साम्राज्य का विस्तार हो सका, अलगाववादी शक्ति का दमन कर साम्राज्य की जड़ें मजबूत की जा सकी। अब बात करते हैं मनसब और जागीर व्यवस्था की सीमाएं क्या थी। तो मनसब द्वारा सैनिकों की नियुक्ति की जाती थी और आप देखेंगे सैनिकों की निष्ठा मनसबदार के प्रति होती थी, ना कि राज्य और प्रजा के प्रति। इसकी ये कमियां कह लीजिए आप लोग, क्या कह लीजिए, कमियां कह लीजिए। और इस व्यवस्था के संचालन के लिए कोई केंद्रीय संगठन नहीं था। यह व्यवस्था पूर्ण रूप से राजा की व्यक्ति व्यक्तित्व पर निर्भर था। हस्तांतरण व्यवस्था के कारण मनसबदार के दीर्घकालीन हित भूमि से नहीं जुड़े हो पा, हो, जुड़ पाते थे और उनमें अधिक से अधिक राजस्व प्राप्त करने की चाह होती थी और जिसके कारण कई समस्याओं का उदय हुआ, जैसे कृषकों का शोषण, ऋण फास का बढ़ता दायरा, कृषकों का अन्य क्षेत्रों की ओर पलायन, अर्थव्यवस्था पर मार और वित्तीय कठिनाइयाँ। अठारहवीं शताब्दी में जागीर भूमि में इजारेदारी व्यवस्था का भी प्रारंभ हुआ। अधिक से अधिक बोली लगाने वालों को यह अधिकार दिया गया। किसानों का शोषण बढ़ता ही गया और उनमें एक विद्रोहात्मक प्रवृत्ति का जन्म होने लगा और बाद में यह व्यवस्था अनुवांशिक हो गई, जिसके कारण शक्तियों का दुरुपयोग किया जाने लगा। और इस व्यवस्था में फेरबदल के कारण साम्राज्य की सैन्य शक्ति कमजोर हुई और यह पतन की ओर अग्रसर होने लगा। जमींदार अपेक्षा के अधिक शक्तिशाली होते गए और उनसे जीवन शैली में परिवर्तन हुआ और अधिशेष का निवेश प्रभावी ढंग से नहीं हो सका। अब आप देखिए लीजिए मुगलकालीन मुद्रा और टकसाल करेंसी की बात कर लीजिए।
क्या व्यवस्था रही है। बाबर और हुमायूं ने पहले से ही चली आ रही मुद्रा प्रणाली को ही जारी रखा और उसी के आधार पर अपने नाम के सिक्के भी चलवाए इसने। और अकबर ने मुगल कालीन टकसाला और मुद्रा व्यवस्था में महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। किसने? अकबर ने पहली बार परिवर्तन किए। अकबर ने अपने समय में सोना, चांदी और तांबे के विभिन्न तौल और मूल्यों के सिक्के चलवाए, उनका पारस्परिक अनुपात निश्चित कर दिया। आप सोचिए कि उस समय हमारे देश में कितना सोना, चांदी, तांबा रहा होगा कि आप देखिए कि सोने के सिक्के चलते थे, तांबे के सिक्के चलते थे, चांदी के सिक्के चलते थे। आज आप देखिए उसके लिए तरस रहे हैं देखने के लिए। और ये सिक्के अच्छी धातु और ठीक तौल के होते थे और इनमें से अधिकांश गोल थे, यद्यपि कुछ चौकोर भी बनाए गए थे। बादशाह का नाम, टकसाल का नाम और जारी किए गए वर्ष के अतिरिक्त उनमें से अधिकांश पर कुरान की आयतें अंकित की गई हैं। इस तरह के जो संग्रहालय बने हुए हैं वहाँ आप जाएंगे तो आपको अभी भी इस तरह के सिक्के देखने को मिल जाएंगे, लेकिन माफ़ी चाहता हूँ वहाँ घर लाने के लिए नहीं मिलेंगे, देख जरूर आइएगा। अकबर ने सिक्कों पर अपनी आकृति अंकित नहीं करवाई और इन सिक्कों को सुंदर और सु सुरुचि सुरुचिपूर्ण बनाया गया था और उनकी ढलाई उत्तम प्रकार की थी। अकबर का सबसे बड़ा सोने का सिक्का सन सब था, जो तौल में 101 तोले के करीब था, जिसका प्रयोग बड़े लेन देनों में होता था। सोने का अधिकार, सोने का अधिक चलने वाला सिक्का इलाही कहलाता। क्या? इलाही कहलाता था और जिसका मूल्य दस रुपये के बराबर होता था। इसके अतिरिक्त सोने के अन्य सिक्के भी थे जिनकी कुल संख्या 26 थी और चांदी का सिक्का रुपया कहलाता था और जिसका वजन एक सौ सत, एक सौ बहत्तर दशमलव पाँच ग्राम था। और आप देखेंगे चौको रुपये की जलाली पुकारा गया था इसे और यद्यपि वह बहुत लोकप्रिय नहीं हुआ। रुपये की एक दो, एक चौथाई, एक आठवां भाग, एक दसवां भाग, एक बीसवां भाग के सिक्के भी चलाए गए। तांबे का सिक्का दाम कहलाता था जिसकी कीमत रुपये का चालीसवां भाग थी और तांबे का सबसे छोटा सिक्का जीतल कहलाता था। एक दाम के मूल्य में आप देखेंगे 25 जीतल माने जाते थे। और अकबर की मुद्रा और टकसाल व्यवस्था बहुत श्रेष्ठ मानी गई और इसे अंग्रेजों के समय ही मुद्रा और टकसाल व्यवस्था का आधार माना जा सकता है। और सभी इतिहासकारों में इस क्षेत्र में ने इस क्षेत्र में अकबर की सफलता की प्रशंसा की और इतिहासकार स्मिथ ने उसकी मुद्रा व्यवस्था और सिक्कों को तत्कालीन सभी यूरोपीय शासकों की व्यवस्था पर व्यवस्था और सिक्कों से श्रेष्ठ बताया, सबसे अच्छा बताया। फिर आप देखेंगे जहांगीर ने अपने सिक्कों पर अपनी आकृति अंकित करवाई, यानी कि अपनी फोटो भी लगवाने लगा और उसके कुछ सिक्कों पर उसके साथ नूरजहां का नाम भी अंकित था।
और जहांगीर ने कुछ के कुछ सिक्कों पर उसकी आकृति हाथ में शराब का प्याला लिए हुए अंकित की गई, यानी कि अयासी बाज रहा होगा। अन्य सभी प्रकार से उसके समय में अकबर द्वारा प्रारंभ की गई मुद्रा व्यवस्था ही चलती रही। शाहजहां के समय में भी मुद्रा व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं किया गया। औरंगजेब के समय रुपए के मूल्य में कुछ वृद्धि की गई, परंतु वह अंतर बहुत साधारण था। बाद के समय में भी इस व्यवस्था में कोई विशेष परिवर्तन नहीं किया गया और इस प्रकार मुगलों की मुद्रा व्यवस्था अच्छी मानी जा सकती है। और आप देखेंगे मुगलों की मुद्राओं का प्रचलन राज्य द्वारा नियंत्रित टकसालों के माध्यम से किया जाता था और एक टकसालें साम्राज्य के विभिन्न भागों में थी। अबुल फजल के अनुसार पंद्रह सौ पंचानवे में सोने के सिक्के ढालने के लिए चार, चांदी के सिक्के ढालने के लिए चौदह और तांबे के सिक्के ढालने के लिए बयालीस टकसालें साम्राज्य में थी। औरंगजेब के समय तक टकसालों की संख्या में और वृद्धि की गई। और इरफान हबीब के अनुसार मुगल बादशाहों ने पूरे सौ साल तक रुपए के वजन को समान बनाए रखा। और इसके अतिरिक्त मुगल शासन की एक विशेषता यह भी थी कि यद्यपि टकसालें केंद्रीय सरकार के नियंत्रण में थी और तब भी ढलाई के मामले में वे स्वतंत्र थी, अर्थात कोई भी व्यक्ति जिस धातु के सिक्के स्वयं ढलवाना चाहता था वह उस धातु को टकसाल में ले जाकर उस धातु के सिक्के ढलवा सकता था। और यद्यपि उसे उसे इस प्रकार के ढलवाए गए सिक्कों की कीमत का लगभग पाँच या छः प्रतिशत पारिश्रमिक के रूप में देना होता था। फिर आप देखेंगे कि इनकी मुगल कालीन मुद्रा प्रणाली को एक और बार देख लीजिए, शॉर्ट में देख लीजिए, एक तरह से आप कहिए प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लीजिए। अकबर ने दिल्ली में एक शाही टकसाल का निर्माण कराया और अब्दुल अब्दुल समद को उसका प्रधान नियुक्त किया, मुख्य नियुक्त किया। अबुल फजल के अनुसार मुगल काल में सोने के सिक्के बनाने की चार टकसालें, चांदी के सिक्के के लिए चौदह टकसालें, तांबे के सिक्के के लिए बयालीस टकसालें हुआ करती थी। मुगल काल में टकसाल के अधिकारी को दरोगा कहता कहा जाता था, दरोगा। और जहांगीर के कुछ सिक्कों पर उसे हाथ में शराब का प्याला लिए हुए दिखाया गया है। अकबर के सिक्कों पर राम सीता की आकृति और सूर्य चंद्रमा की महिमा में वर्णित कुछ पद्य भी मिलते हैं। अब आप देखिए कि उस समय के जो भी राजा रहे हैं, शासक रहे हैं, उनके बारे में हम लोग इसी तरह से तो जानकारी प्राप्त करते हैं। अकबर ने देखिए राम सीता की आकृति बनवा दी, तो ऐसा मान लिया जाता है कि वो धर्मनिरपेक्ष शासक रहा होगा, उसने धर्म के साथ किसी के धर्म के साथ कोई भेदभाव नहीं किया होगा। अकबर ने असीरगढ़ विजय की स्मृति में अपने सिक्कों पर बाज की आकृति अंकित करवाई। औरंगजेब ने सिक्कों पर कलमा खुदवाना बंद करा दिया और उसके कुछ सिक्कों पर मीर अब्दुल बाकी सहनाई द्वारा रचित पद्य अंकित करवाया इसने। किसने? औरंगजेब ने।
सबसे विवादास्पद रहा है। मुहर यह सोने का सिक्का था जिसे अकबर ने अपने शासन काल के प्रारंभ में चलवाया था। इसका मूल्य नौ रुपये आईनी अकबरी के अनुसार था और मुगल काल का सबसे अधिक प्रचलित सिक्का था ये। संसब ये अकबर द्वारा चलाया गया सबसे बड़ा सोने का सिक्का था जो 101 तौली का होता था, जो बड़े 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 लेन देन में प्रयोग होता था। इलाही अकबर द्वारा चलाया गया सोने का गोलाकार सिक्का था, इसका मूल्य दस रुपये के बराबर होता था। रुपया ये शुद्ध चांदी का सिक्का था, से शाह द्वारा परिवर्तित करवाया गया था। इसका वजन अगर आप देखें तो 175 ग्रेन, ग्रेन होता था। जलाली ये चांदी का वर्गाकार या चौकोर सिक्का इसे अकबर ने चलाया था। दाम अकबर द्वारा चलाया गया तांबे का सिक्का जो रुपए के चालीसवें भाग के बराबर होता था। फिर आप देखें कि जीतल तांबे का सबसे छोटा सिक्का या दाम के पच्चीसवें भाग के बराबर होता था। इसे फुलूस या पैसा कहा जाता था। फिर आप देखें कि निसार जहांगीर द्वारा चलाया गया तांबे का सिक्का था जो रुपए के चौथाई मूल्य के बराबर होता था। आना ये दाम और रुपए के बीच आना नामक सिक्के का प्रचलन करवाया गया था। तो इन सब के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी जरूर याद रखिएगा। और ये आप देखिए आपको स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहे हैं कुछ सिक्के, देख लीजिए मुगल बादशाह के सिक्के हैं ये सभी। माप की इकाई देख लीजिए, सिकंदरी गज ये उनतालीस अंगुल या बत्तीस इंच अंक के बराबर होता था। एक तरह से आप लोग देखते होंगे गांव की तरफ अंगुली से अंगुल में नापते थे, उसी की बात हो रही है। इलाही गज ये इकतालीस अंगुल या तैंतीस इंच अंक के बराबर। कोवाट ये दक्षिण भारत में सूती ऊन वस्त्रों की माप की इकाई थी। बाहर ये अरब व्यापारियों ने समुद्री तटों पर तौल की इस इकाई को लागू किया गया था। कैंडी ये गोवा में पिछले तौल की इकाई होती थी। अब बात करते हैं मुगल कालीन राजस्व प्रणाली। राजस्व का भी तो जरूरी है, टैक्स कर भी तो जरूरी है। तो मुगल बादशाह की आय के मुख्य साधन युद्ध में लूटी गई संपत्ति का पांचवा भाग, व्यापारिक कर, टकसाल, अधीनस्थ राजाओं, मनसबदारों के से समय समय पर प्राप्त होने वाला उपहार, लावारिस संपत्ति, नमक कर, राज्यों द्वारा चलाए जा रहे उद्योगों से आय और लगान का लगान या भूमि कर था। और मुगल काल में राजस्व के स्रोतों को मुख्य दो भागों में बांटा गया, केंद्रीय आय के स्रोत और आप देखेंगे स्थानीय स्रोत। केंद्रीय आय के स्रोत में सर्वप्रथम भू राजस्व था और भू राजस्व के बंटवारे को सुव्यवस्थित रूप से संचालित करने के लिए मुगल भूमि को तीन भागों में बांटा गया था। यानी कि जो इस समय आप देखिए पैसा की जरूरत तो उस समय भी पड़ती होगी, सेना व्यवस्था थी, कर्मचारी रखे गए थे और एक तरह से राज्य को चलाने के लिए हर तरह से जरूरत होती है। तो उसी का कहना है कि जो संपत्ति लूटी जाती थी उसमें से कुछ भाग लेता था शासक मुगल बादशाह, व्यापारी कर भी लेता था, टकसाल से भी, अधीन जो राजा थे उसके अधीन में उनसे भी, मनसबदारों से भी, लावारिस संपत्ति से भी, नमक पर भी कर लगाता था और आप देखिए भूमि से भी आप देखिए वो कर लेता था। खालसा भूमि इसमें आप देखेंगे कि यह शाही भूमि होती थी और इस भूमि से प्राप्त आय सीधे सरकारी कोष में जमा होती थी। जागीर भूमि राज्य के प्रमुख सरकारों, सरदारों या व्यक्तियों को उनके वेतन के एवज में दी जाती थी और जिन पर उन्हें कर वसूल करने का अधिकार होता था, परंतु प्रशासनिक अधिकार नहीं होता था। सयूर गाल ये या मदद ए मास मुआस भूमि और इस भूमि को अनुदान के रूप में विद्वान एवं धार्मिक व्यक्तियों को दिया जाता था, पर अनुदान ग्राही का वंशानुगत अधिकार होता था। फिर आप देखेंगे मुगल काल में सर्वप्रथम अकबर द्वारा भू राजस्व व्यवस्था को संगठित रूप दिया गया। प्रारंभ में अकबर ने शेरशाह द्वारा अपनाई गई जब जाप्ती प्रणाली को अपनाया, जिसमें राई के आधार पर भूमि उत्पादन का एक तिहाई भाग कर के रूप में लेता था भूमि से। अकबर ने 1560 में अब्दुल मजीद और 1568 में शहाबुद्दीन अहमद को अपना दीवान बनाया। फिर आप देखेंगे 1570 में मुजफ्फर खां तुर्वती को पुनः दीवान बनाया गया और उसे, उसने टोडरमल और ख्वाजा मंसूर को अपने सहायक के रूप में नियुक्त किया। गुजरात विजय के पश्चात अकबर ने व्यक्तिगत रूप से भू राजस्व पर विशेष ध्यान दिया और फलस्वरूप पंद्रह सौ तिहत्तर में बंगाल, बिहार, गुजरात को छोड़कर समस्त उत्तरी भारत में करोड़ी नमक अधिकारी की नियुक्ति की गई, जिनकी संख्या 142 थी। कितनी? 142। टोडरमल ने अकबर के शासन में कि चौबीसवें वर्ष यानी कि 1580 में आईने दहसाला नामक एक नई कर प्रणाली को शुरू करके मुगल कालीन लगान व्यवस्था को स्थायी रूप प्रदान किया। इस प्रणाली की वास्तविक प्रेरिता टोडरमल सहायक ख्वाजा मंसूर थे, इस कारण इसे टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है। और इस प्रणाली के अंतर्गत अलग अलग फसलों के पिछले दस वर्षों के उत्पादन उसी समय में उनके प्रचलित मूल्यों की औसत निकालकर उस औसत का एक तिहाई हिस्सा राजस्व के रूप में, राजस्व के रूप में आप देखेंगे कि वसूला जाता था। और दहसाला प्रणाली में यद्यपि कर का निर्धारण पिछले दस वर्षों के उत्पादन उनके प्रचलित मूल्यों के आधार पर किया जाता था, लेकिन उसका एक दसवां भाग हर साल वसूला जाता था, जिसे आप लोग माल ए हर साला कहा जाता था। और दहसाला प्रणाली संपूर्ण राज्य में लागू नहीं की गई थी, यह केवल उन्हीं भागों में लागू की गई थी जिन क्षेत्रों में जाप्ती प्रणाली प्रचलित थी। और दहसाला प्रणाली एक प्रकार की रैयतबाड़ी व्यवस्था थी, क्योंकि इसमें सीधे कृषक ही प्रतिवर्ष लगान देने के लिए उत्तरदायी होता था। और इस प्रणाली को दक्षिण भारत में शाहजहां के समय मुर्शिद कुली खां ने लागू किया था, ठीक है, दक्षिण भारत में। और मुगल काल में कर निर्धारण की एक अन्य प्रणालियों में सबसे पुरानी और सामान्यतः प्रचलित पटाई अथवा गल्ला बक्सी थी, इसे भौली भी कहा जाता है। और इस प्रणाली के अंतर्गत फसल का किसान और राज्य के बीच एक निश्चित अनुपात में बंटवारा किया जाता था और इसमें भी उपज के एक तीन भाग पर राज्य का अधिकार होता था। और इस प्रणाली में राजस्व निर्धारण हेतु तीन तरह से होता था। खेत बटाई, फसल तैयार होती ही खेत को बांट लिया जाता था, यानी कि उसमें कटाई बटाई कुछ नहीं होती, खड़ी फसल को बांट लीजिए।
फिर आप देखेंगे लंक बटाई, फसल कटने के बाद गट्ठर बांधकर उसे बांट लिया जाता था। आप देखते हैं गेहूं का आप लोग कटाई हो जाती है तो उसके उसके गट्ठर बांध दिए जाते हैं। उसी समय राशि कटा बटाई, अनाज तैयार होने के बाद बंटवारा होता था। तीन तरह से बंटवारा होता था। बटाई प्रणाली सिंध, काबुल के कुछ भाग, कंधार और कश्मीर में प्रचलित थी। कनकूत प्रणाली बटाई का ही संशोधित रूप थी, इसे दानाबंदी भी कहा जाता था। और भू राजस्व निर्धारण के लिए अकबर ने भूमि का वर्गीकरण चार भागों में किया, भागों में किया था, जो इस तरह है। पोलज, जिस पर हर वर्ष खेती होती थी उसे क्या कहते थे? पोलज। परती, जब भूमि पर बुआई ना करके उसे फिर से उर्वरता प्राप्त करने के लिए बिना बोए छोड़ दिया जाता था, परती कहते थे। चाचर, जैसे तीन चार वर्षों तक बिना बोए छोड़ा जाता था। बंजर, या चार से पांच वर्षों या उससे अधिक समय तक बिना बोई पड़ी रहती थी, बंजर भूमि कहलाती थी। और ये आज भी देखेंगे आप लोग कई क्षेत्र में। काश्त, खेती में प्रयुक्त भूमि पर भी कर लिया जाता था। क्षेत्रफल में की इकाई बीघा मानी जाती थी। अकबर ने सूर्य की गणना पर आधारित इलाही संबंध भी चलवाया और इसे फसली संबंध भी आप लोग कहते हैं। अकबर ने भूमि की पैमाइश के लिए अपने शासनकाल में एक के इकतीसवें वर्ष पंद्रह सौ छियासी सतासी में सिकंदरी गज उनतालीस अंगुल या बत्तीस इंच के स्थान पर इलाही गज इकतालीस अंगुल या फिर बत्तीस एक बत्तीस एक बटे दो इंच का प्रयोग किया जाता था। किंतु शाहजहां के काल में नाप में पुनः परिवर्तन हुआ और उसने दो नई नापों का प्रारंभ को आरंभ किया, एक बीघा ही इलाही और ये आप देखेंगे दिराए शाह जहानी, बीघा बीघा ए दफ्तरी। औरंगजेब के पश्चात बीघा ए दफ्तरी का प्रयोग बंद हो गया और किंतु बीघा ए इलाही मुगल काल के अंतर्गत अंत तक चलता रहा। और इसके अतिरिक्त अकबर ने तनब तंबू की रस्सी की जगह जरीब, बांस का डंडा जिस पर लोहे की कड़ियां जुड़ी होती थी, का प्रचलन प्रारंभ किया। जरीब जरीब का प्रयोग करना करने वाला अकबर पहला शासक था। कनकूत प्रथा में खेती को पगों या रस्सी से नापा जाता था और तत्पश्चात प्रति बीघा पैदावार का अनुमान करके राजस्व वसूल किया जाता था। नस्क प्रथा कश्मीर में कनकूत प्रथा का एक विकल्प थी। कश्मीर में इस प्रथा को गल्ला ए बक्स तथा गुजरात में इसे नस्क ए जुज अथवा आंशिक नस्क कहा जाता था। और इसका एक और बताता हूँ, गांव की तरह अभी भी आप लोग देखेंगे अकबर के काल में भू राजस्व का उपज का एक तीसरा भाग सामान्य रूप से लिया जाता था, किंतु यह गुजरात में एक दूसरा भाग था और राजपूताना में एक से सातवां या एक से आठवां भाग वसूल किया जाता था। अलग क्षेत्रों में अलग अलग था ये। शाहजहां के काल में भू राजस्व बढ़कर पचास परसेंट तक हो गया, जबकि कुआं द्वारा सिंचित भूमि पर एक तीसरा भाग ही लिया जाता था। शाहजहां ने भू राजस्व वसूल करने के लिए ठेकेदारी प्रथा का प्रचलन आरंभ किया और किसानों को भू राजस्व देने के अलावा भूमि की पैमा, पैमाइश करवाने पर प्रति बीघा एक दाम के हिसाब से जाबिताना भूमि की पैदाइश पैमाइश के संबंध में होने वाला व्यय जरीवाना दो दो एक सही दो प्रतिशत। और आप देखिए महासिलाना पाँच परसेंट, दस दशहरी नामक अनेक उपकर तथा अब वाप देने पड़ते थे। दशहरी नामक कर प्रति बीघा के हिसाब से वसूला जाता था। एक तरह से आपके ही किसानों का शोषण हो रहा था। मुगल काल में कृषक वर्ग स्पष्ट रूप से तीन भागों में विभाजित थे। एक खुद काश्त, वे खेतीहर किसान जो उसी गांव की भूमि पर कृषि करते थे जिसके वे निवासी होते थे, और इन्हें इन्हें अपनी भूमि पर स्थायी एवं वंशानुगत अधिकार प्राप्त होते थे और इन्हें अपनी भूमि की बटाई पर देने तथा बेचने का अधिकार भी होता था। इन्हें मालिक की जमीन कहा जाता था। एक तरह से मालिक, जमीन का मालिक कह लीजिए। पाही काश्त, वे किसान जो दूसरे गांव में अस्थायी रूप से जाकर बटाईदार के रूप में काम करते थे, बटियादार। मुजारियान एक कृषक मजदूर थे और एक खुद काश्त की, की जमीन की को बटाई पर लेकर खेती करते थे। इनके पास इतनी कम जमीन होती थी कि अपने परिवार के कुल श्रम का भी उपयोग नहीं कर पाते थे, इसलिए बटाई पर खेती करते थे। फिर आप देखेंगे जमींदार व्यवस्था आती है। मुगल काल में जमींदार बेभूस्वामी होते थे, जिन्हें कुछ ग्राम ग्रामों से भू राजस्व वसूल करने का वंशानुगत अधिकार प्राप्त होता था। और जमींदार अपनी जमींदारी का वंशानुगत अधिकार होने के बावजूद भूमि का मालिक नहीं होते थे। ये केवल आप देखिए कि कर इकट्ठा कर पाते थे, राजस्व वसूल करते थे। किसानों जब तक नियमित भू राजस्व अदा करता रहता था तब तक उसे भूमि से बेदखल नहीं किया जा सकता था। और जमींदारों को मुगल काल में देशमुख, पाटिल अथवा नायक आदि नामों से भी जाना जाता था। शाहजहां ने ठेकेदारी प्रथा का प्रचलन किया था और भू राजस्व की वसूली के लिए जमींदारों को राजस्व का एक हिस्सा कमीशन के रूप में प्राप्त होता था, जो राजस्व को 10 परसेंट से लेकर 25 परसेंट तक हो सकता था। और जागीरदारों और जमींदारों में प्रमुख अंतर यह था कि जागीरदार हस्तांतरित होते रहते थे, जागीरदारी हस्तांतरित होती रहती थी, जबकि जमींदारी एक स्थायी पुश्तैनी हक होता था। जमींदारी प्रथा के सामान्यतः तीन तरीके होते थे: पैतृक अधिकार, विजय एवं खरीद। जमींदारी की खरीद बिक्री भी होती थी। जमींदारों को तीन श्रेणियों में राजस्व भुगतान आधारित, पैतृक जमींदारी आधारित और जौरत जौर तलब जमींदार। और राजस्व भुगतान वाले जमींदारों की दो उपश्रेणियां होती थी: उपहार पेशकशी देने वाले जमींदार, भू राजस्व माल वाजिब देने वाले जमींदार। अधिकार वाली तीन तरह की जमींदार: स्वायत्त जमींदार, मध्यस्थ जमींदार और आप देखेंगे कि आपका जमींदार और प्राथमिक जमींदार होता था। स्वायत्त सरदारों के अंतर्गत वे बड़े जमींदार आते थे जो मुगल प्रभुसत्ता को स्वीकार करते हुए अपने वंशानुगत भू क्षेत्र में प्रशासनिक नीतियों के निर्धारण में स्वतंत्र थे। ये राणा, राय, रावत आदि नामों से भी इन्हें जानते थे। मध्यस्थ जमींदारों की श्रेणी में वे जमींदार आते थे जो प्राथमिक जमींदारों से राजस्व एकत्रित कर उसे शाही खजाने या जागीरदार को भी देते थे।
या फिर कुछ स्थितियों में अपने पास ही रख लेते थे। तीसरे वर्ग में वे जमींदार आते थे जिन्हें पैतृक अधिकार प्राप्त होता था। यह भी कुछ जमींदार अनुबंध के आधार पर भी नियुक्त किए जाते थे, जैसे चौधरी, देशमुख, देशपांडे, मुकद्दम आदि जमींदार के वे वर्ग थे जो किसी विशेष क्षेत्र के मालगुजारी वसूल करने के लिए राज्य से अनुबंध करते थे। फिर आप देखें प्राथमिक जमींदारों के पास कृषिगत भूमि होती थी और जिस पर वे या तो स्वयं खेती करते थे या फिर किराए द्वारा करवाते थे। जमींदारों का तीसरा वर्ग जौरतलब जमींदार का था। ये वे जमींदार थे जिन जिनसे संघर्ष उपरांत ही मालगुजारी की वसूली हो पाती थी। जमींदारों का प्रमुख कार्य राजस्व वसूली से जुड़ा हुआ था और वे या तो स्वयं राजस्व वसूलते थे या फिर राजस्व वसूलने में केंद्र की सहायता करते थे। और कृषि संबंधी संबंधी संपूर्ण विवरण तैयार कर करवाना, कृषि कार्य को प्रोत्साहन देना भी उनका कार्य था। अपने क्षेत्र में कानून व्यवस्था की स्थापना में भूमिका निभाना और अन्य प्रशासनिक कार्यों में शाही अधिकारियों की सहायता करना उन्हीं के जिम्मे होता था। बड़े स्वायत्त जमींदार आवश्यकता पड़ने पर केंद्र को सैन्य सहायता भी उपलब्ध कराते थे। और भू राजस्व प्रणाली एवं अन्य सहयोगी कार्यों के लिए जमींदारों को भू राजस्व का एक हिस्सा दिया जाता था। कुछ क्षेत्रों में 25 परसेंट तक होता था। इस हिस्से को हकूक एक खेती या रसक एक जमींदारी भी कहा जाता था। जमींदारों पर सरकार का नियंत्रण बराबर बना रहता था। हालाँकि यह शासक विशेष की योग्यता पर भी निर्भर करता था। कई कमजोर शासकों के समय जमींदारों पर नियंत्रण कमजोर पड़ा और जमींदारी अधिकारी की अधिकार की बिक्री शासकीय नियंत्रण का ही एक उपकरण थी। इस प्रकार इससे सरकार को आय भी प्राप्त होती थी, क्या टैक्स भी प्राप्त होता था एक तरह से। अब हम लोग मध्यकाल में बैंकिंग, बीमा एवं वित्तीय कार्यप्रणाली के बारे में जान लेते हैं। तो मध्यकालीन भारत में बैंकिंग व्यवस्था के अंतर्गत तीन कार्य आते थे। एक तो आप देखेंगे कि मुद्रा के स्थानांतरण एवं परिवर्तन की व्यवस्था करना, धन को सुरक्षित रखना, अग्रिम धन एवं उधार प्रदान करना। आज भी तो आप देखते हैं Bank उधार देती है, ऋण देती है, आपकी जमा राशि भी रखती है, तो उसी की बात हो रही है। और आप लोग धन को सुरक्षित भी, लॉकर भी खरीदते हैं। ये सारी सारे कार्य निजी तौर पर सराफा, सेठों, शाही आदि के द्वारा किए जाते थे और राज्य की इनमें कोई भूमिका नहीं होती थी। एक तरह से आप लोग साहूकार समझ लीजिए इन्हें। ज़्यादातर सराफे सराफ धनी व्यापारी थे और धन को दूसरी मुद्रा में परिवर्तित करते समय वे पुराने सिक्कों के बदले नए सिक्के देते थे और धातु के वजन एवं शुद्धता के अनुसार वर्तमान मूल्य तय करते थे। सिक्कों को तीन वर्गों में बांटा जाता था: रेज वर्तमान चालू, चालानी पुराने सिक्के, खजाना जिन्हें नए सिक्के से सिक्कों में बदला से बदला जाना हो। सिक्के के मूल्य में बदले जाने के समय उसके वजन एवं गुणवत्ता के अनुसार समानुपातिक कमी की जाती थी और बैंकर के रूप में शराब धन दोबारा मांगे जाने तक अपने पास सुरक्षित रखे रखते थे और धन रखने वालों को रख वालों को रखने के समय के अनुसार कुछ ब्याज भी प्राप्त होता था। और आप देखेंगे ब्याज की दर बाजार में नगद धन की मांग एवं आपूर्ति के अनुसार निश्चित होती थी। बैंकर अपने पास जमा रकम को उचित ब्याज दरों पर विभिन्न व्यापारियों, दस्तकारों, जागीरदारों, अधिकारियों को ऋण के रूप में देते थे। आज भी तो आप देखते हैं कि आप लोग जो जमा करते हैं, ये Bank अपने पास रख के क्या करेगी और आपको ब्याज कहाँ से देगी? तो इसीलिए आपने देखा होगा कि वो दूसरे लोगों को दे देती है, व्यापारियों को देख लीजिए, बिजनेसमैनों को, सरकार को भी। ऋण व्यवसायिक एवं व्यक्तिगत दोनों प्रकार की आवश्यकता में दिए जाते थे। ऐसे ऋण स्थानीय बनियों द्वारा गांव में भी किसानों को दिए जाते थे, विशेषकर तब जब उन्हें लगान अदा करना हो। अक्सर जमींदार भी वह व्यक्तिगत खर्चों के लिए ऋण लेते थे और लगान वसूली के उपरांत चुका देते थे। ऋणों पर ब्याज की दर भिन्न भिन्न थी, अलग अलग थी। मोटे तौर पर ब्याज की दर वित्तीय वर्ष के अनुसार तय होती थी, किंतु अल्प अवधि के ऋणों के लिए मासिक भी हो सकती थी। यानी कि ये कहने का मतलब है कि पूरे साल के को ध्यान में रखते हुए ब्याज की दर तय होती थी। और किसी को कम महीने के लिए चाहिए तो महीने के हिसाब से कि आपको इतना महीने का इतना देना पड़ेगा। ऋणों पर ब्याज की दर सामान्यतः नौ प्रतिशत से पंद्रह प्रतिशत के बीच थी। बैंकरों का अन्य महत्वपूर्ण कार्य था धन के स्थानांतरण की व्यवस्था करना, जो हुंडी अथवा स्थानांतरण प्राप्त पत्र द्वारा की जाती थी। और यह एक पत्र अथवा लिखित सामग्री थी जिसमें हुंडी जारी करने वाले बैंकर द्वारा दिए गए धन के बदले किसी स्थान विशेष पर निश्चित धन अदा किए जाने का वादा लिखा होता था। इस हुंडी से लिखित स्थान पर बैंकर के एजेंट से प्राप्त से धन प्राप्त किया जा सकता था। और हुंडियों आमतौर पर हुंडियाँ आमतौर पर व्यापारियों द्वारा प्रयोग की जाती थी, क्योंकि अधिक मात, अधिक मात्र मात्रा में नकद धन ले जाना खतरनाक था। यहाँ तक कि अधिकारी भी वसूला गया राजस्व हुंडियों के माध्यम से भेजते थे। और इनकी इसकी लोकप्रियता बढ़ने के साथ साथ कई जगहों पर मौद्रिक आदान प्रदान का एक साधन भी बन गई थी। सराफा हुंडी जारी करते अथवा धन देते वक्त अपना हिस्सा कमीशन काट लेते थे और कमीशन की दर बाजार की स्थितियों एवं हुंडी जिस शहर के लिए जारी की जाती थी उस शहर के अनुसार तय होती थी। सामान्य परिस्थितियों में जहां यह दर एक दशमलव पाँच प्रतिशत हो सकती थी, वहीं विपरीत परिस्थितियों में ये सात से आठ प्रतिशत तक हो सकती थी। कई बार सराफ बीमा के रूप में एक राशि लेकर वस्तुओं को सुरक्षित पहुंचाने का जिम्मा भी लेते थे।
और बीमे की यह बीमा की बीमे की यह व्यवस्था जहाँ आंतरिक व्यापार पर लागू थी, वहीं विदेशी व्यापार समुद्री स्थलीय दोनों पर भी लागू होती थी। बीमे की राशि विभिन्न स्थानों एवं भेजी जा रही वस्तु के अनुसार भिन्न भिन्न होती थी, किंतु सामान्यतः समुद्री मार्गों पर स्थलीय मार्गों की तुलना में दर ज़्यादा होती थी और आठवीं शताब्दी तक यह व्यवस्था भली भांति प्रचलित एवं स्थापित हो चुकी थी। एक तरह से आप देखिए कि एक समय कुछ तरह के गुंडे होते थे, मवाली होते थे, जो आपने देखा होगा कि अपने क्षेत्र से गुजरने के लिए कि सुरक्षित आपका काम हो जाएगा, आपको इतना पैसा देना पड़ेगा। और आजकल भी आप देखते हैं कि आप लोग जब ट्रेन का टिकट बुक करते होंगे तो आपने देखा होगा कि आप लोग बीमा लेते हैं, बीमा कवरेज लेते हैं। और एक बात और देखिए, इसमें Railway कंपनियाँ या जो कंपनी इस बीमा को करती है उसे कोई नुकसान नहीं होता है, ये गलत फहमी है। क्योंकि आप देखिए दिन भर में कितने लाख करोड़ लोग सफ़र करते होंगे ट्रेन में, और आप देखिए कि डेथ के किसी एकाध की अगर दुर्घटना से अगर मौत हो जाती है तो आप देख उन्हें देना पड़ता है। तो ये बीमा कंपनी जो होती है फ़ायदे में ही रहती हैं, वरना आप देखिए कोई अपना घाटा थोड़ी करेगा। यह आश्चर्य की का विषय है कि फारसी इतिहास और आप देखेंगे फारसी इतिहास विदेशी यात्रियों के लेखों एवं कारखानों के वही खाते के आंकड़ों से सराफों एवं सेठों की ईमानदारी की पुष्टि होती थी। बावजूद इस तथ्य के इस व्यवस्था के पीछे राज्य प्रशासन की कोई गारंटी नहीं थी। यह व्यवस्था शांतिपूर्वक एवं कुशलता से चलती रही। कभी कभार बेईमानी के उदाहरण भी आए, किंतु स्थानीय न्याय व्यवस्था से ने उसका समुचित समाधान कर दिया। क्या कर दिया? समुचित समाधान कर दिया। फिर आगे आप लोग देखेंगे इसमें कि मुगल कालीन स्थापत्य कला को देख लीजिए, इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में पूछते हैं। और देखिए अगर आप लोगों ने अपनी परीक्षाओं के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो मुझे लगता है मुझे बताने की भी ज़रूरत नहीं है कि आप देखिए मुगल काल परीक्षा की दृष्टि से कितना महत्वपूर्ण है। जिस कला को मुगल स्थापत्य कला का कला पुकारा जाता है वह मध्य एशिया की इस्लामी कला और भारतीय हिंदू कला का मिश्रित रूप है। इस कला में इस्लामी कला से गोल गुंबद, ऊंची ऊंची मीनारें, मेहराब, छतें, खंबे और नुकीली मेहराब ली गई हैं। आरंभ में लाल पत्थर का प्रयोग किया गया और इमारतों को विशाल तथा मजबूत बनाने का पर बल दिया गया, लेकिन बाद में इन इमारतों में सफेद संगमरमर के प्रयोग को सम्मिलित किया गया और रंगीन बेल बूटों आदि के द्वारा अत्यधिक सुंदर बनाने का प्रयत्न किया गया। इन सभी से मिलकर मुगल स्थापत्य कला श्रेष्ठ बनी और इस समय भव्य इमारतों का निर्माण हुआ। एक बात और आपको बता देता हूँ यार, देखिए आज भी आप देखते हैं कई मस्जिदों को तोड़ने की बात होती है कि यहाँ मंदिर थे, और आप देखिए कि जो अयोध्या राम मंदिर और जन्मभूमि बाबरी बाबरी मस्जिद को लेकर जो विवाद था, उसमें आप देखिए कि जब मस्जिदों का उसमें आप देखिए कि उसका निरीक्षण किया गया तो उसमें कोई मूर्ति नहीं मिली भगवान की, लेकिन कहा गया है कि आप देखिए कि जो गुम्बद खड़े हुए हैं इसमें हिंदू संस्कृति का एक तरह से दिखाई दे रही है। क्योंकि आप सभी जो सोचिए कई विद्वान उस समय कहते भी ऐसा कि देखिए जो मुगल थे, कौन? जो मुगल थे, इनके समय की जो भी बिल्डिंगें हैं, जो भी आप देखिए इस तरह की इमारतें हैं, उसमें आप देखिए हिंदू संस्कृति भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, क्योंकि आप देखेंगे कि ये इस्लामी और भारतीय हिंदू कला का मिश्रित रूप है, तो दोनों का आप लोगों को वहां देखने को मिलेगी। समझ रहे हैं आप लोग। मुगल कालीन वास्तुकला में फारस, तुर्की, मध्य एशिया, गुजरात, बंगाल, जौनपुर आदि स्थानों की शैलियां शैलियों का मिश्रण है। पसी ब्राउन ने मुगल स्थापत्य कला को भारतीय वास्तुकला का ग्रीष्मकाल माना है, जो प्रकार प्रकाश और उर्वरा का प्रतीक माना जाता है। स्मिथ ने मुगलकालीन वास्तुकला को कला की रानी भी कहा है। क्या है? कला की रानी भी कहा है। और मैं आप लोगों को एक और बात बता देता हूँ, देखिए व्हाट्सअप और फेसबुक यूनिवर्सिटी जो चल रही है हमारे देश में, इनसे दूर ही आप लोग रहा करिएगा। इनका और हकीकत इतिहास जो आपका है, इन दोनों के बीच कोई लेना देना नहीं है। वो जहाँ व्हाट्सअप और फेसबुक यूनिवर्सिटी चल रही है, वो अपनी राजनीतिक रोटियां सेंकने के लिए इतिहास आपके सामने परोसा जा रहा है। उनका हकीकत इतिहास से कोई लेना देना नहीं है। आपको जागरूक कर कर कोई उन्हें नहीं कुछ मिलने वाला है। मुगल कालीन वास्तुकला के क्षेत्र में पहली बार आकार एवं डिजाइन की विविधता का प्रयोग तथा निर्माण की सामग्री के रूप में पत्थर के अलावा पलस्तर एवं गच गजकारी का प्रयोग किया गया। मुगल मुगल स्थापत्य की मुख्य विशेषता संगमरमर के पत्थरों पर हीरे जवाहरात से की गई जड़ावट का प्रयोग, जिसे पित्ता दौरा कहा जाता है। सजावट सजावट के लिए पत्थरों को काटते काटकर फूल, पत्ते, बेल बूटे आदि को सफेद संगमरमर में बड़ा जड़ा जाता है। और इसमें मुगल स्थापत्य कला शैली को इंडो पारसियन शैली तथा अन्य इसे इंडो सार सैनिक शैली भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सार सैनिक भी कहते हैं। तो ये भी याद रखना चाहिए आप लोगों को। बाबरकालीन जो स्थापत्य कला रही है उसके बारे में भी जान लीजिए। हर शासक से भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। मुगलकालीन स्थापत्य कला शैली की शुरुआत बाबर के समय से होती है। बाबर राजा मानसिंह और राजा विक्रमादित्य द्वारा ग्वालियर में बनवाई गई इमारतों से बहुत प्रभावित था और बाबर द्वारा बनवाई गई प्रमुख इमारतें आप देखेंगे तो आगरा में ज्यामितीय विधि पर आधारित एक उद्यान नूर अफगान, पानीपत के काबुल बाग में निर्मित एक स्मारक मस्जिद, रोहिलखंड में संभल में बनाई गई जामी जामी मस्जिद, अयोध्या में बनवाई गई बाबरी मस्जिद मीर बाकी के द्वारा, जो आप देखिए कि बाबर का गवर्नर था, इसके द्वारा इस मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। और पानीपत की मस्जिद की विशेषता उसका ईंटों द्वारा किया गया निर्माण था। बाबर के स्थापत्य और मीर बाकी ने जौनपुर में एक शाही पुल का निर्माण भी करवाया था। आप देखिए कई सात सौ सालों ये आप देखिए कि बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि को लेकर विवाद चलता रहा। बाबर की करनी आप देखिए अभी वर्तमान के लोगों ने झेली। आज़ादी के पहले आप देखिए कितना मार काट हुआ। और आप देखिए उन्नीस सौ नब्बे, इक्यानवे, बानवे के आसपास तो आपने देखा है कि लोगों में दंगे हुए, फसाद हुए, कई लोगों की जान गई। उसके बाद जब बाबरी मस्जिद तोड़ी गई तो उसके बाद भी हमारे देश में कई जगह दंगे हुए, कई जगह आतंकी घटनाएँ हुई। इसी कारण से तो आप देखिए उनकी गलतियाँ आज भुगतनी पड़ रही हैं। और इसीलिए आप देखते हैं कि एक वर्ष प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे आया हुआ है। ये एक्ट सीधा सा कहता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस पहले जो भी हुआ, चाहे हिंदुओं ने मुसलमानों का अत्याचार किया हो या मुस्लिमों ने हिंदुओं पर अत्याचार किया हो, चाहे मंदिर को बनाकर मस्जिद, मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई गई हो या मस्जिद को तोड़कर मंदिर बनाया गया हो, उससे कोई लेना देना मत रखिए। उन्नीस सौ सैंतालीस में जिस रूप में जो भी था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, अब आगे उसी रूप में रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। बस अयोध्या मामले को इससे बाहर रखा गया था। लेकिन फिर भी आप देखिए कि हमारे देश की राजनीति सबसे बड़ी बात होती है। ये धार्मिक और राज सामाजिक कारण कम रहते हैं, राजनीतिक रोटियां इस पर ज़्यादा सीखती हैं और राजनेता इन मुद्दों को उठाते रहते हैं, अपनी राजनीति करते रहते हैं। उसी का परिणाम रहता है कि हिंदू मुस्लिमों में खाई अभी भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी? देखने को मिल जाएगी। और हुमायूं कालीन अगर स्थापत्य की बात करें तो राजनीतिक अस्थिरता की प्रतिकूलता के कारण हुमायूं वास्तुकला के क्षेत्र में कुछ खास नहीं कर सका और उसने 1533 में दीन पनाह धर्म का शरण स्थल नामक नगर की नींव डाली और यह नगर पुरानी किला, पुराना किला के नाम से जाना जाता है। और आप देखेंगे यह दिल्ली में है और इसकी दीवारें रोड़ी से निर्मित हैं और इसके अतिरिक्त आगरा और फतेहाबाद हिसार में दो मस्जिदों का निर्माण भी कराया गया था हुमायूं के द्वारा। शेर शाह की बा, की बात कर लीजिए। शेर शाह का लघु काल भारतीय स्थापत्य कला के क्षेत्र में संक्रमण काल कहलाता है। ये आप देखिए कि शेर शाह की बात होने लगी है। अकबर के समय में भी बहुत सारी इमारतें बनाई गई। क्या बनाई गई? इमारतें बनाई गई। ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। क्या होना चाहिए? मालूम तो होना चाहिए कुछ तो। और आप देखेंगे कि उसे दिल्ली पर कब्जा कर शेरगढ़ और दिल्ली शेरशाह की शेरशाही की उसने क्या किया? शेरशाह की नींव डाली। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बीच में कुछ हुमायूं के आसपास हुमायूं को एक तरह से हराकर शेरशाह सूरी हमारे भारत में कब्जा कर लेता है और अपना राज करने लगता है। और आज इस समय नगर के अवशेषों में लाल दरवाजा, खूनी दरवाजा ही देखने को मिलते हैं। और शेरशाह ने दीन पनाह को तोड़वाकर उसके मलबे पर पुराने किले का निर्माण करवाया था। 1542 में शेरशाह ने इस किले के अंदर किला ए कोहना का नामक मस्जिद भी बनवाई थी। बिहार के रोहितास नामक स्थान पर शेरशाह ने एक किले का निर्माण भी करवाया था।
शेरशाह का सहसाराम बिहार में झील के अंदर एक ऊंचे टीले पर निर्मित मकबरा हिंदू मुस्लिम वास्तुकला का श्रेष्ठ नमूना है। सासाराम भी कह देते हैं, सहसाराम भी कह देते हैं इसे, सहसाराम। तो याद रखिएगा, ये क्वेश्चंस भी कई बार वनडे एग्जाम में पूछ लेता है। पारसी पर, परसी ब्राउन ने इसे उत्तरी भारत का की सर्वोत्तम कृति का है। किला ए कहना नामक मस्जिद परिसर में शेर मंडल नामक अष्टभुजी तीन मंजिला मंडप निर्मित करवाया गया है शेरशाह के द्वारा। ये आप देखिए सासा सासाराम स्थित शेरशाह का मकबरा है, आपको दिखाई भी दे रहा होगा। अकबर कालीन अगर स्थापत्य कला की बात करें तो अकबर के शासनकाल में निर्माण कार्यों में हिंदू मुस्लिम शैलियों का व्यापक समन्वय देखता है। और अबुल फजल ने अकबर के विषय में कहा है कि सम्राट सुंदर इमारतों की योजना बनाता था और अपने मस्तिष्क और हृदय के विचार से पत्थर और गारों को रूप दे देता था। अकबर ने अपने भवनों में अधिकतर लाल पत्थर का प्रयोग किया और इसके कारण लाल पत्थरों का अधिकता पत्थरों का अधिकता से पाया जाना था। और इसके अतिरिक्त उसने कुछ भवनों में संगमरमर का भी प्रयोग किया। उसने देश की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए महत्वपूर्ण स्थान पर अनेक किलों का निर्माण भी कराया, जिसमें आगरा, लाहौर, इलाहाबाद के किले विशेष उल्लेखनीय है। हुमायूं का मकबरा ये पंद्रह सौ चौंसठ में, यह अकबर के समय बनी सबसे महा पहली इमारत है और उसे अकबर की सौतेली माँ हाजी बेगम ने पंद्रह सौ चौंसठ में फारसी कलाकार मीरन मिर्जा गयास की सेवाएं उपलब्ध करके बनवाया था। इस पर फारसी कला का प्रभाव है और इसके लंबे गर्दन वाले गुम्बद की कला की क्षमता सम समरकंद में बने समरकंद में बने बने हुए तैमूर या बीबी खानम के मकबरे से की जा सकती है। मकबरे के चारों ओर चार बाग की रचना की गई है और अपनी इमारतों में बगीचे का निर्माण करके सुंदर बनाना मुगल स्थापत्य कला की प्रमुख मुख्य विशेषता है। मकबरा चारों ओर से ज्यामितीय चतुर्भुज आकार के उद्यानों से घिरा है और ईरानी प्रभाव के साथ साथ इस मकबरे में हिंदू शैली की पंचरथ से भी प्रेरणा ली गई है। सफेद संगमरमर से निर्मित मकबरे का गुम्बद भी इसकी मुख्य विशेषता है। क्या है? मुख्य विशेषता है। ये आप देख लीजिए, दिल्ली स्थित हुमायूं का मकबरा है, आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई भी दे रहा होगा। इस मकबरे को ताजमहल का पूर्वगामी भी कहते हैं और इसे एक वफा वफादार बीवी की महबूबा महबूबा ना महबूबाना पेशकश भी कहा जाता है। यह प्रथम मकबरा है जिसमें दोहरे गुम्बद का प्रयोग हुआ है। हुमायूं के मकबरे में हुमायूं के अलावा नौ लोगों को दफन किया गया है। दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर और उसके तीन शहजादों को अंग्रेज लेफ्टिनेंट हडसन ने अठारह में हुमायूं के मकबरे से गिरफ्तार किया था। आगरा का किला ये सोलह सौ छियासठ में अकबर के प्रमुख वास्तुकार कासिम खां के नेतृत्व में इस किले का निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ था और पंद्रह वर्षों में पैंतीस लाख की लागत से यह किला यमुना नदी के किनारे लगभग एक सही एक बट्टे दो मील में फैला है। और किले की मेहराबों पर अकबर ने कुरान की आयातों के स्थान पर संगमरमर पर पशु पक्षी फूल पत्तियों की आकृति को खूब दबाया है। और इस किले में पहले चार प्रवेश द्वार थे, बाद में दो बंद करवा दिए गए और शेष दो द्वारों में से एक दिल्ली द्वार और दूसरा अमर सिंह द्वार कहलाता है। किले के पश्चिम में स्थित दिल्ली दरवाजा का निर्माण सोलह सौ पंद्रह सौ छियासठ में किया गया था। फरसी ब्राउन ने दरवाजे के बारे में कहा है कि निसंदेह ही भारत के सबसे अधिक प्रभावशाली दरवाजे में से एक है और इस किले में लगभग 500 इमारतों का निर्माण भी हुआ है, जिनमें लाल पत्थर का प्रयोग हुआ है और इसकी बहुत सी इमारतों को शाहजहां ने तुड़वा कर दोबारा बनवाया। इनमें प्रमुख इमारतें जहांगीर महल, अकबरी महल। आगरा के किले की साधारण रूपरेखा मानसिंह द्वारा बनवाई गई ग्वालियर किले से मिलती है। ग्वालियर भी आप लोग जब भी इस तरह की किसी जगह पर घूमने जाते हैं तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लिया करिएगा। इससे क्या रहेगा कि आपकी परीक्षा की तैयारी भी हो जाएगी और घूमना फिरवा फिरना भी हो जाता है। और इसी जगह पर इसी तरह की जगहों पर घूमने जाया करिएगा। ये आगरा का किला हो गया, क्या आगरे का किला हो गया। फतेहपुर सीकरी, अकबर की सुंदरतम इमारतें फतेहपुर सीकरी आगरा के निकट बनवाई गई हैं। अकबर ने सलीम के जन्म के बाद 1571 में शेख सलीम चिश्ती के प्रति आदर प्रकट करने के उद्देश्य से फतेहपुर सीकरी में निर्माण कराया। 1571 में इसे मुगल राज्य की राजधानी भी बनाया था। और फतेहपुर सीकरी नगर निर्माण का श्रेय वास्तुकला विशेषज्ञ बहाउद्दीन को जाता है। किसे जाता है? बहाउद्दीन को जाता है। और फतेहपुर सीकरी स्थित पंचमहल, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, देखिए एक दो तीन चार और पांच, पंचमहल हो गया। फर्ग्यूसन फर्ग्यूसन ने कहा है कि फतेहपुर सीकरी पत्थर पत्थर में प्रेम तथा एक महान व्यक्ति के मस्तिष्क की अभिव्यक्ति है। फतेहपुर सीकरी की प्रमुख इमारतें दीवान आम, दीवान खास, पंचमहल, तुर्की सुल्तान का सुल्ताना का महल, खास महल, जोधाबाई महल, मरियम महल, बीरबल महल, हिरन महल, जामा मस्जिद, हाथीपोल, बुलंद दरवाजा और शेख सलीम चिश्ती चिश्ती का मकबरा आदि है। और आप देखेंगे कि और भी यहाँ कुछ पॉइंट दिए गए। दीवाने एक आम, यह यह एक आयताकार कक्ष है जिसमें अकबर अपने मंत्रियों से सलाह मशवरा मशवरा करता था और यहीं पर अकबर का दरबार भी लगता था। दीवाने खास, बौद्ध और हिंदू कला शैली के प्रभाव वाला दीवाने खास सैंतालीस फुट का वर्गाकार भवन है। भवन के मध्य में बने ऊंचे चबूतरे पर बैठकर अकबर अपने कर्मचारियों की बहस सुनता था और न्याय करता था। दीवाने खास की अक, ही अकबर का प्रसिद्ध इबादत खाना है जिसमें वह प्रत्येक बृहस्पतिवार की संध्या को विभिन्न धर्मों के धर्माचार्यों से चर्चाएं भी करता था। और इसमें एक गोल मंच है जिसकी तुलना हॉवेल ने विष्णु स्तंभ व विश्व वृक्ष से की है। दीवाने खास के उत्तर में कोषागार तथा पश्चिम में एक वर्गाकार चंदोवा सा ज्योतिषी की बैठक का निर्माण किया गया। और फरसी फरसी ब्राउन के अनुसार अकबर ने ज्योतिषियों की बैठक में अपने पागलपन या सनकीपन का प्रदर्शन भी किया। पंचमहल यह बौद्ध स्थापत्य से प्रेरित है और तथा हरम की महिलाओं की हवाखोरी के लिए निर्मित था। नालंदा का बुद्ध विहार इसकी प्रेरणा का स्रोत है। इसे हवा महल भी कहा जाता है और इसके सभी स्तंभों की बनावट अलग अलग है। तुर्की का सुल्ताना तुर्की सुल्ताना का महल, इस इमारत का निर्माण रुकिया बेगम और फिर सुल्ताना बेगम के लिए किया गया था और पर्सी ब्राउन ने इसे कलात्मक रतन तथा भारतीय स्थापत्य कला का मोती भी कहा है। खास महल यह अकबर की निजी आवास महल है। इसी में गो गुसल खाना है। यहाँ पर बादशाह मीर बख्शी के साथ विशेष आदेश जारी करते थे। महल के ऊपरी हिस्से में झरोखा दर्शन की व्यवस्था की गई थी। जोधाबाई महल खास महल से सटा हुआ जोधाबाई महल है जिसका फाटक बादशाह के शयन कक्ष में खुलता है और ये फतेहपुर सीकरी का सबसे बड़ा स्थापत्य है। इस महल के समीप गरियम का महल, किसका? मरियम का महल है और मरियम महल में फारसी भित्ति चित्र मिलते हैं। जोधाबाई महल का उत्तरी भाग ग्रीष्म ऋतु में निवास हेतु, दक्षिणी भाग शीत ऋतु में निवास हेतु प्रयोग किया जाता था। जामा मस्जिद मक्का की प्रसिद्ध मस्जिद से प्रेरणा ग्रहण कर बनवाई गई। इस मस्जिद का आयताकार क्षेत्र 542 फुट लंबा, चार सौ अड़तीस फुट चौड़ा है। मस्जिद के दक्षिण में बुलंद दरवाजा, मध्य में शेख सलीम चिश्ती का मकबरा, उत्तर में इस्माइल खान का मकबरा निर्मित है। अकबर ने पंद्रह सौ बयासी में दीन इलाही की घोषणा यहीं से की थी और इसके ऊपर बने तीन गुम्बदों में बीच का गुम्बद सबसे बड़ा है। अकबर ने पंद्रह सौ उन्यासी में यहीं से मजहबनामा पढ़ा था। फिर आप देखिए बुलंद दरवाजा, इसका निर्माण अकबर ने गुजरात विजय के बाद करवाया था। यह जामा मस्जिद के दक्षिणी द्वार पर है। यह 134 फुट ऊंचा लाल बलुआ पत्थर का बना है। जमीन की सतह से इसकी ऊंचाई 176 फुट है और दरवाजे की महत्वपूर्ण विशेषता इसका मेहराबी आकार है। क्या है? मेहराबी आकार है। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा, इसका निर्माण पाँच सौ पंद्रह सौ बहत्तर में आरंभ हुआ। यह मकबरा चारों ओर से 25 फुट ऊंचा है।
पर्सी ब्राउन ने इसके विषय में कहा है कि इसकी शैली इस्लामी शैली की बौद्धिक, बौद्धिकता तथा गांधीर्य की अपेक्षा मंदिर निर्माता की स्वतंत्र कल्पना का परिचय देती है। फिर आप देखेंगे लाहौर का किला। लाहौर के किला का निर्माण भी अकबर के ने आगरे के किले के निर्माण के समय करवाया था। उज्बेक आक्रमण का सामना करने के लिए अकबर को लाहौर जाना पड़ा और अकबर ने लाहौर के किले का निर्माण करवाया। यानी कि जहां भी ये शासक जाते थे अपने लिए एक, एक क्या करते थे, एक किला जरूर बनवाते थे, आप समझ रहे हैं, और फिर वहां से छोड़कर चलाते थे तो वो बना रहता था। यह भी आगरे में निर्मित जहांगीरी महल से प्रेरित है। अंतर मात्र इतना है कि किले के कोष्ठकों पर हाथी और सिंहों की आकृति और छज्जों पर मोर की आकृति उकेरी गई है। इलाहाबाद का किला और ये नवंबर उन्नीस सौ माफ करिए नवंबर पंद्रह सौ तिरासी में अकबर द्वारा बनवाया गया इलाहाबाद का किला अपने 40 स्तंभों के कारण विशालता का एहसास करवाता है और इसके निर्माण में लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग हुआ है। इसके निर्माण का उद्देश्य सलीम के शासन की व्यवस्था करना था। यहीं से सलीम ने अपने सभी विद्रोह किए और इस किले को शहर के मुख्य हिस्सों से जोड़ने के लिए अकबर ने किले के स्थापत्यकार जंगी बख्श के द्वारा एक बांध, बख्शी बांध का निर्माण करवाया गया था। इलाहाबाद जाएं, प्रयागराज के नाम से अब तो आप जानते हैं, तो जरूर इससे मिल के आए। इस किससे मतलब किले को देख के आए। जहांगीर कालीन स्थापत्य को देखें तो जहांगीर को स्थापत्य के स्थान पर चित्रकला और बगीचे लगवाने का शौक था। फिर भी उसके समय कुछ महत्वपूर्ण इमारतों का निर्माण हुआ। इसके अतिरिक्त उसके समय स्थापत्य कला एक नवीन मोड़ ले लेती है और आप देखेंगे सफेद संगमरमर का प्रयोग और उस पर अधिकतम पच्चीकारी जो शाहजहां के समय श्रेष्ठतम स्थिति में पहुंची थी, उसका आरंभ जहांगीर के समय में हुआ था। और इसके समय की प्रमुख इमारतें अगर आप देखें तो अकबर का मकबरा, आगरा के किले के निकट सिकंदरा में स्थित इस मकबरे की योजना स्वयं अकबर ने बनवाई थी, परंतु 1612 में तक अंतिम रूप से इसका निर्माण कार्य जहांगीर ने पूरा करवाया। और पिरामिड के आकार में बनी इस पंचमहल मंजिला मकबरे की सबसे ऊंची मंजिल में संगमरमर से बनी हुई दीवारों से घिरा एक आंगन है और जिसमें फारसी में अकबर की प्रशंसा में लिखे गए छत्तीस दोहे हैं। चारों ओर एक मील में मील में घिरे फैले हुए विस्तृत बगीचे के मध्य में बना यह पांच मंजिला मकबरा अकबर के विशाल हृदय का प्रतीक है और दक्षिण की ओर इसका प्रवेश द्वार है। इसके चारों ओर कोनों पर संगमरमर से बने चार गुम्बद हैं। चार मंजिला में आप देखेंगे पांच चबूतरों पर बनी है, जिसके प्रत्येक ऊपर की मंजिलें नीचे की मंजिल से छोटी होती गई हैं। और इस मकबरे को इस्लामी, हिंदू, ईसाई, इनमें से भी अधिक बौद्ध कला का एक मिश्रित स्वरूप माना जा सकता है। पर्सी ब्राउन ने इसे मुगल कालीन की सर्वश्रेष्ठ उपलब्धि कहा है और अपने आप में यह मकबरा गुम्बद विहीन है। कैसा है? गुम्बद विहीन है।
और फिर आप देखेंगे जहांगीर का स्वयं का मकबरा। लाहौर में रावी नदी के किनारे स्थित शाह दरा नामक स्थान पर निर्मित इस मकबरे के अधिकांश भाग का निर्माण जहांगीर की पत्नी नूरजहां ने करवाया था। और मकबरे के प्रत्येक कोने पर अष्टभुजीय सुंदर पाँच मंजिली मंजिल की सौ फुट ऊँची मीनार है। मकबरे की छत के बीच में संगमरमर का एक सुंदर मंडप है। मकबरे में जड़ाऊ संगमरमर, रंगीन टाइल्स और अनेक प्रकार के रंगों का भी प्रयोग हुआ है। क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। अब है आपका इत्मादौला का मकबरा। ये पर्सी ब्राउन के अनुसार, अगर पर्सी ब्राउन की बात माने तो आगरा में यमुना नदी के तट पर स्थित यह मकबरा अकबर और शाहजहां की शैलियों के मध्य एक कड़ी है। इसका निर्माण आप देखेंगे 1626 में नूरजहां ने करवाया था। किसने? नूरजहां ने करवाया था। और आपकी स्क्रीन के सामने आगरा में स्थित एक तरह से आपका इत्मादौला का मकबरा आपको दिखाई भी दे रहा होगा। ये है किसका? इत्मादौला का मकबरा। मुगलकालीन वास्तुकला के अंतर्गत अंतर्गत निर्मित यह प्रथम ऐसी इमारत है जो पूर्ण रूप से बेदाग सफेद संगमरमर से निर्मित है। और सर्वप्रथम इसी मकबरे में पित्रादोरा नामक जड़ाऊ काम किया गया था और मकबरे के अंदर सोने तथा अन्य कीमती पत्थरों, रतन आदि से जड़ावत जड़ावट का काम किया गया है। और मकबरे के अंदर आप देखेंगे निर्मित इत्मादौला और उनकी पत्नी की कब्रें पीले किस्म के कीमती पत्थर से निर्मित हैं, बनवाई गई हैं। मकबरे की दीवारों में संगमरमर की सुंदर जालियाँ का, जालियों का प्रयोग किया गया है। यह इतना सुंदर है कि अनेक व्यक्ति इसे मुगल काल की इमारतों में ताजमहल के बाद दूसरा स्थान प्रदान करते हैं। पर्सी ब्राउन ने इसे अपनी तरह की इमारतों में सबसे पूर्ण माना है। फिर आप देखेंगे मरियम उज जमानी का मकबरा। यह मकबरा सिकंदरा में अकबर के मकबरे से दो फरलांग दूरी पर आपको देखने को मिलेगा। मकबरे में निर्मित गुम्बद प्रारंभिक मुगल शैली का प्रतीक है और इस मकबरे का निर्माण लाल पत्थर एवं ईंटों से हुआ है और इनके अतिरिक्त जहांगीर के समय अब्दुल रहीम खान खाना के मकबरे का निर्माण ईरान शैली में हुआ है। किसमें? ईरान शैली में हुआ है। और शाहजहां कालीन इमारतें देख लीजिए, ये आगरा में आपको देखने को मिलेगा जो शाहजहां के समय इमारतें बनाई गई। इसमें आगरे में देखें तो दीवान आम, दीवान खाम, दीवान खास और दीवान खास मच्छी भवन, शीश महल, खास महल, अंगूरी महल, शाह बुर्ज, मोती मस्जिद, मुसम्मन बुर्ज, नगीना मस्जिद। किले के बाहर आप देखें तो ताजमहल, जामा मस्जिद और दिल्ली में देखें तो लाल किले में आप दीवान आम, दीवान खास, मोती महल, हीरा महल, रंग महल, नहरें बहिश्त। और किले से बाहर देखें तो जामा मस्जिद हो गई। लाहौर में देखें तो दीवान आम, शाह बुर्ज, शीश महल, नौ लखा। ये याद रखिए शाहजहां के समय की बनवाई गई इमारतें हैं।
शाहजहां कालीन स्थापत्य को अगर आप देखें तो शाहजहां का काल स्थापत्य काल कला का स्वर्ण काल माना जाता है। ये क्वेश्चंस भी कई बार वनडे एग्जाम में पूछ लेता है कि स्थापत्य कला का स्वर्ण काल किस मुगल शासक के समय को कहते हैं, तो शाहजहां के। जहांगीर के काल में संगमरमर का निर्माण कार्य आरंभ हो गया था, परंतु इसके प्रयोग का चरमोत्कर्ष काल तो शाहजहां का काल ही माना जाता है। और जहांगीर और शाहजहां के शासनकाल के स्थापत्य और अकबर के स्थापत्य में एक खास अंतर सूक्ष्मता और भव्यता का है। और शाहजहां के निर्माण स्थलों को दो भागों में बांटा बांट सकते हैं, एक तो आगरा के निर्माण के कार्य और एक है आपकी दिल्ली के निर्माण के कार्य। शाहजहां ने निम्न प्रकार के भवन भी बनवाए, किले, रूफी महल जैसे दिल्ली का लाल किला, मस्जिदें, आगरे किले की मोती मस्जिद, दिल्ली की जामा मस्जिद, बाग से घिरे मकबरे, ताजमहल जैसे हो गया। आगवर आगरा के निर्माण कार्य की बात करें तो शाहजहां के आगरे में निर्माण कार्य को अकबर के द्वारा निर्मित आगरे के आगरा के किले में देखा जा सकता है। दीवान ए आम, आगरे के किले में शाहजहां द्वारा 1627 में बनवाया गया दीवान ए आम शाहजहां के समय का प्रथम संगमरमर का निर्माण कार्य है। इसमें सम्राट के बैठने के लिए मयूर सिंहासन की व्यवस्था की गई थी। आगरे के किले के आप देखेंगे बुर्ज में से ताजमहल का एक दृश्य देख लीजिए आप लोग। फिर देखेंगे आप लोग तो आपको देखने को मिलेगा दीवान खास। ये सोलह सौ सैंतीस में बनवाया गया दीवान खास संगमरमर की आयताकार इमारत है और इसमें महत्वपूर्ण अमीर और उच्चाधिकारी ही आ सकते थे। इनकी इसकी सुंदरता इस पर खुद ही अभिलेख से पता चलती है। अगर फिरदौस वर रूमी जमी अस्त हमी अस्त हमी अस्त हमी अस्त, अगर धरती पर कहीं परम सुख का स्वर्ग है तो यही है, यही है, यही है, ये लिखा हुआ है एक तरह से। मोती मस्जिद, और मोती मस्जिद में देखेंगे तो ये सोलह सौ चौवन में सोलह सौ चौवन में बनवाई गई मोती मस्जिद आगरा के किले की सर्वोत्कृष्ट इमारत है। मुगल वास्तुकला की यह सर्वश्रेष्ठ कृति है पर्सी ब्राउन के अनुसार। मस्जिद में निर्मित गुम्बद उल्लेखनीय है। इस मस्जिद की लंबाई दो सौ सैंतीस फुट और चौड़ाई एक सौ सतासी फुट आपको देखने को मिलेगी। फिर आप देखेंगे मुसम्मन बुर्ज, ये छह मंजिला इस इमारत के निर्माण शाहजहां ने आगरा के किले में निर्मित खास महल के उत्तर में करवाया था। इस बुर्ज में बैठकर शाही परिवार की स्त्रियां पशुओं का युद्ध देखा करती थीं और संगमरमर द्वारा निर्मित मुसम्मन बुर्ज में जहांगीर ने हाथी पर सवार राणा अमर सिंह और उसके पुत्र करण सिंह की मूर्तियों का निर्माण भी करवाया था।
और आप देखेंगे कालांतर में औरंगजेब ने इस, इन मूर्तियों को नष्ट कर दिया था और इसी बुर्ज के शाह बुर्ज में शाहजहां को कैद कर रखा गया था, परंतु उसके साथ गिरफ्तार स्थापत्यकार अहमद लाहौरी को आगरा किले की जेल में रखा गया था। जामा मस्जिद के बारे में भी पढ़ते होंगे। आगरा किले में स्थित इस मस्जिद का निर्माण शाहजहां की पुत्री जहां आरा बेगम ने 1648 में करवाया था। इस मस्जिद में लकड़ी और ईंटों का प्रयोग भी किया गया है और आगरे की जामा मस्जिद को मस्जिद जहांनामा भी कहा जाता है। ताजमहल जो आप देखते हैं कि उसे देखने के लिए लाखों लोग आते हैं हर साल, आप देखिए। और ये हमारे देश में पर्यटन के क्षेत्र में आप देखिए बहुत बड़ी प्रगति है और आप सभी जानते हैं कि पर्यटन क्षेत्र हमारी अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा योगदान भी करता है। और इसको लेकर भी आप देखिए ताजमहल को लेकर समय समय पर विवाद होता रहता है। कई लोग कहते हैं कि वो ताजमहल असल में ये ताजमहल है ही नहीं। यहाँ आप देखिए कि क्या हुआ करता था, शिव भगवान का मंदिर था, यानी कि आप देखिए शिव भगवान से जुड़ा हुआ है। आगरा में यमुना नदी के तट पर स्थित मकबरा ताजमहल का निर्माण शाहजहां की देखरेख में उस्ताद ईसा खान ने संपन्न कराया था और जबकि मकबरे की योजना उस्ताद अहमद लाहौरी ने तैयार की थी। इसका निर्माण 1631 से प्रारंभ हुआ था और सोलह सौ तिरपन चौवन तक पूर्ण हुआ था। और लाहौरी ने ताजमहल के निर्माण के लिए बगदाद तथा सिराज से हस्तकला विशेषज्ञ कुस्तो कुस्तुनतुनिया से गुम्बद कला विशेषज्ञ, बुखारा से फूल पत्ते की खुदाई के विशेषज्ञ, समरकंद से शिखर निर्माण एवं बगीचा निर्माण में कुशल लोगों को बुलवाया था। और याद रखिए, आप लोग व्हाट्सएप की यूनिवर्सिटी से इतिहास नहीं पढ़ते हैं, आप लोग हकीकत में इतिहास पढ़ते हैं। जो व्हाट्सएप और फेसबुक की यूनिवर्सिटी से इतिहास की पढ़ाई करते हैं वो लोग इस तरह के तर्क देते हैं कि यहाँ ये मंदिर था, यहाँ ये मस्जिद थी, ऐसा था वैसा था। क्योंकि अब जो था जो है और जो आप देखिए कि हकीकत में देखिए इतिहास आंकड़े ही बताता है एक तरह से, और आपके पास अच्छे ठोस तथ्य हैं तभी आप लोग सिद्ध कर सकते हैं, वरना कहने के लिए तो कुछ भी कह दीजिएगा। इस मकबरे में मध्य एशिया, ईरान और भारत की भवन निर्माण शैलियों का सामंजस्यपूर्ण संयोजन है और यह मकबरा संभवतः दिल्ली में निर्मित हुमायूं के मकबरे एवं खान खाना के मकबरे से प्रेरित है। इस इमारत में की लंबाई 1900 फुट, चौड़ाई 1000 फुट और भूमि से 22 फुट ऊंचे संगमरमर के चबूतरे पर बनी यह इमारत 108 फुट ऊंचा है। चबूतरे के चारों कोनों पर चार सफेद मीनार भी हैं। मकबरे की ऊपरी भाग में मुमताज महल और शाहजहां की नकली कब्रें हैं और नीचे के भाग में उनकी असली कब्रें देखने को मिलेगी। और ताजमहल के अंदर के भाग में पित्ता शैली में सुंदर सजावट का काम किया गया है। शाहजहां ने अपनी प्रिय बेगम मुमताज महल अर्जुमंद बानो बेगम याद में की याद में इसे बनवाया था।
शाहजहां मुमताज महल के सौंदर्य को एक मूर्ति में तो नहीं ढाल सका, क्योंकि यह इस्लाम धर्म के विरुद्ध था, परंतु उसने उसके सौंदर्य को ताजमहल का निर्माण करके व्यक्त किया और इसी कारण हॉवेल ने हॉवेल ने इसे भारतीय नारित्व की साकार प्रतिमा कहा। और आप देखेंगे कि उसने उसने लिखा है कि यह एक ऐसा महान विचार है जो स्थापत्य कला से नहीं बल्कि मूर्ति कला से संबंधित है। मुख्य कक्ष में बनी स्मारक स्मारक समाधि मूलतः सोने की नक्काशी की गई जाली से घिरी हुई थी, परंतु बाद में औरंगजेब ने इसे हटवाकर हटाकर संगमरमर की जाली लगवा दी और यह दो मंजिला इमारत है। ताजमहल के निर्माण में आप देखेंगे पाँच हजार मजदूरों का प्रयोग किया गया था और मकरान से सफ़ेद संगमरमर लाया गया था। उस समय इसका इसके निर्माण में नौ करोड़ रुपए खर्च हुए थे। कितने? नौ करोड़, उस समय समझ सकते हैं। ताजमहल में मुख्य कब्र के अतिरिक्त तीन और महल हैं। ताजमहल के ठीक सामने जो महल है उसे उसी में औरंगजेब ने शाहजहां को गिरफ्तार किया था और इसे दक्षिणी महल भी कहते हैं। ताजमहल और दक्षिणी महल के बीच फव्वारे का निर्माण भी किया गया है। फिर आप देखेंगे तख्ते ताउस या मयूर सिंहासन। तख्ते ताओ ताउस को आगरा किले की दीवान आम में रखा गया है। इसकी डिजाइनिंग जेरोनियो और वेरोनियो ने तैयार की थी। ये वेनिस के निवासी थे। इनमें इसमें बारह पाँव का प्रयोग किया गया है और एक पाँव पर आप देखेंगे बारह बारह मोर हैं तथा दो मोरों के बीच में हीरे, मोती, सोने, चांदी से पौधों को बनवाया गया है। मोरों के खाने के दाने बना बनाने के लिए हीरे का प्रयोग किया गया है। तख्ते हाउस को सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह द्वारा ईरान ले गया ले जाया गया। दिल्ली के भवन की बात करें तो सोलह सौ अड़तालीस में सोलह सौ अड़तीस में शाहजहां ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली लाने के लिए यमुना नदी के दाहिने तट पर शाहजहानाबाद नामक नगर की नींव डाली थी और शाहजहांनामा शाहजहां ने यहाँ अनेक इमारतों का निर्माण भी करवाया था, जो इस तरह है। एक आप देखिए पहला लाल किला। शाहजहां ने शाहजहानाबाद पुरानी दिल्ली नामक नगर नगर में चतुर्भुज आकार का लाल किला नामक एक किले का निर्माण करवाया था, जिसका निर्माण कार्य आप देखेंगे 1648 में पूरा हुआ था। करीब एक करोड़ की लागत से बनने वाला यह महल किला हमीद एवं अहमद नामक वास्तुकारों के निरीक्षण में बना था। किले के पश्चिमी दरवाजे का नाम लाहौरी दरवाजा और दक्षिणी दरवाजे का नाम दिल्ली दरवाजा रखा गया है। यह किला इकतीस सौ तीन हजार सौ फीट लंबा और सोलह सौ पचास फुट चौड़ा है। किले के अंदर विभिन्न इमारतों का निर्माण हुआ है, जैसे दीवान एक आम हो गया। यह एक आयताकार कक्ष है। इसकी विशेषता इसके पीछे की दीवार में बना एक कोष्ठ है, जहां विश्व प्रसिद्ध तख्त ए ताउस रखा जाता था और कोष्ठ के चित्रों में यूरोपीय प्रभाव दिखलाई पड़ता है। दीवान आम से लगा रंगमहल का निर्माण शाही परिवार के लोगों के लिए किया गया था। यहाँ पर निर्मित न्याय का तराजू भी पर भी यूरोपीय शैली का प्रभाव दिखाई पड़ता है। रंगमहल में न्याय का गु, गुहार लगाती एक स्त्री की आकृति भी बनी हुई है। फिर दीवान खास।
इस भवन में एक विशाल कक्ष तथा अनेक मंडप भी हैं। दीवान एक खास के अंदर की छत में चांदी और सोने के अनेक बहुमूल्य पत्थर तथा संगमरमर से मिली जुली सजावट की गई है और भवन का मेहराबों को अनेक रंगों से सजाया गया है। इस भवन को शीश महल भी कहते हैं। क्या कहा जाता है? शीश महल भी कहा जाता है। ये आप देखिए, दिल्ली स्थित लाल किले में दीवान आम औरंगजेब द्वारा निर्मित मोती मस्जिद का दृश्य है। और जामा मस्जिद, दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने 1648 में करवाया था। यह भवन लाल पत्थरों से निर्मित है और ऊंचे चबूतरों पर स्थित है। इस भव्य एवं विशाल मस्जिद के तीन प्रवेश द्वार हैं जिन पर बुर्ज निर्मित है। यह मस्जिद फतेहपुर सीकरी की जामा जामी मस्जिद का विस्तारित और बड़ा रूप है। यह भारत की अपने आप में एक बड़ी इमारत है। पर आप देखेंगे शाहजहां कालीन अन्य इमारतें भी हैं। शाहजहां के समय में फारसी शैली में बने कुछ प्रमुख उद्यानों में कश्मीर के कश्मीर में निशात बाग और शालीमार बाग प्रमुख हैं। शाहजहां के काल में लाहौर के किले में कुछ भी कुछ निर्माण कार्य किए गए थे, जैसे शाह बुर्ज, शीश महल, ख्वावगाह इत्यादि। फिर आपकी औरंगजेब के समय की जो भी इमारतें हैं उनको भी देख लीजिए। औरंगजेब ने किसी भी श्रेष्ठ इमारत का निर्माण नहीं करवाया, इसने कुछ इमारतें बनवाई और कहते हैं कि देखिए इसने इमारतें बनवाई भली ना हो, इसने तोड़ा बहुत है इमारतों को। रबिया उद दुर्रानी का मकबरा, ये सोलह सौ अड़तालीस सोलह सौ अठहत्तर में औरंगजेब ने अपनी बेगम राबिया और दौरानी की स्मृति में औरंगाबाद में एक मकबरे का निर्माण करवाया था। यह बीबी का मकबरा नाम से प्रसिद्ध है, जो ताजमहल की फूहड़ नकल है और इसी मकबरे के माध्यम से मुगल स्थापत्य के पतन को स्पष्ट रूप से अनुभव किया जा सकता है। यह मकबरा आजम शाह ने पूरा करवाया था। बादशाही मस्जिद, औरंगजेब ने सोलह सौ चौहत्तर में लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण दिल्ली की जामा मस्जिद के अनुरूप बनाने की बनाने की असफल कोशिश की थी। मोती मस्जिद, औरंगजेब द्वारा दिल्ली के लाल किले के अंदर निर्मित धवल श्वेत मस्जिद का निर्माण कराया करवाया गया था। यह इस्लामी शैली पर आधारित है। और आप देखेंगे कृति हो गई ये डिजाइन, तख्ते हाउस, तख्त ए तख्त ताउस, जेरोनियो बेरो वेरेनियो, आगरा का किला कासिम खां, दिल्ली का किला हामिद अहमद, फतेहपुर सीकरी बहाउद्दीन, ताजमहल अब्दुल हमीद लाहौरी, हुमायूं का मकबरा मीरक मिर्जा ग्यास। फिर आप देखेंगे मुगल कालीन चित्रकला हो गई। मुगल काल में चित्रकला का पर्याप्त विकास हुआ। फारस का प्रसिद्ध चित्रकार बहजाद, इसकी उपाधि पूर्व का राफेल, संभव संभवतः बाबर के समय भारत आया था, क्योंकि तुजुक बाबरी में एकमात्र चित्रकार बहजाद का ही नाम मिलता है। इसे बाबर ने अग्रणी चित्रकार कहा और मुगल चित्रकला की नींव हुमायूं के शासनकाल में पड़ी थी। अपने निर्वासन के समय उस समय उसने मीर सैयद अली और अब्दुल अब्दुल समद नामक दो फारसी चित्रकारों की सेवाएँ प्राप्त की थी और इन्हें हुमायूं ने तारीख खानदानी तैमूरिया की पांडुलिपि चित्रित कराने के लिए बुलाया था। मीर सैयद अली और बेहजाद का शिष्य था। और मुगल चित्रकला में मुगल चित्रकला शैली में चित्रित सबसे प्रारंभिक और महत्वपूर्ण मुगलकालीन चित्र संग्रह हमजनामा है, जो दस्ताने अमीर हमजा के नाम से प्रसिद्ध है। इस पांडुलिपि में आप देखेंगे 1200 चित्रों का संग्रह। अकबर के काल में रजमनामा नामक एक और पांडुलिपि तैयार की गई, जिसमें दसवंत द्वारा बनाए गए चित्र मिलते हैं। इस चित्रकार के चित्र अन्यत्र कहीं नहीं मिलते हैं। अकबर ने दसवंत को अपने समय का अग्रणी चित्रकार और उसकी कृति रजमनामा को मुगल चित्रकाल की चित्रकला के इतिहास में मील का पत्थर कहा है। और अब अब्दुल समद के राज दरबारी पुत्र मोहम्मद शरीफ ने रजमनामा के चित्रण कार्य का पर्यवेक्षण किया था और दसवंत बाद में मानसिक रूप से विक्षिप्त हो गया और उसने पंद्रह सौ चौरासी में आत्महत्या कर ली थी। और इसकी दो अन्य कृति मिलती हैं, खानदान तैमूरिया और तूती नामा। वसावन अकबर के समय का सर्वो सर्वोत्कृष्ट चित्रकार था, क्योंकि वह चित्रकला के सभी क्षेत्रों, रेखांकन, रंगों के प्रयोग, छवि चित्रकारी, भूदृश्यों के चित्रण में सिद्धहस्त था। वसावन की सर्वोत सर्वोत्कृष्ट कृति एक कृशकाय दुबले पतले घोड़े के साथ मजनू का निर्जन क्षेत्र में भटकता हुआ चित्र इसने बनाया था। रजमनामा के अतिरिक्त प्रमुख चित्रित पांडुलिपियां रामायण, अकबरनामा और अकबरनामा के चित्रों में यथार्थता एवं विश्वसनीयता की जो स्वा स्वानुभूत भावना दृष्टि गोचर होती है, वह अन्यत्र कम कम ही मिलती है। इन चित्रों में पेड़ पौधे, वन्यजीव और दृश्य भूदृश्यों का भी जीवंत चित्रण मिलता है। अकबर के समय में ही पहली बार भीतरी चित्रकारी की शुरुआत हुई थी। आईने अकबरी में मीर सैयद अली और अब्दुल समद के अलावा पंद्रह प्रसिद्ध चित्रकारों के नाम भी प्राप्त होते हैं, जिसमें कम से कम तेरह हिंदू चित्रकार थे। और जहांगीर का काल मुगल चित्रकाल के चरमोत्कर्ष का काल माना जाता है। किसका? जहांगीर का। जहांगीर ने हेरात के प्रसिद्ध चित्रकार अकारीजा के नेतृत्व में आगरा में आगरा में चित्रशाला चित्रणशाला की स्थापना की थी और जहांगीर के काल में हस्तशिल्प हस्तलिखित ग्रंथों की विषय वस्तु को चित्रकारी के लिए प्रयोग की पद्धति को समाप्त करके उसके स्थान पर छवि चित्र, व्यक्ति चित्र, प्राकृतिक दृश्यों एवं व्यक्तियों के जीवन से संबंधित चित्रण की परंपरा की शुरुआत हुई थी। और जहांगीर के काल में प्रमुख चित्रकारों में फर्रुख बेग, आप देखेंगे बिशनदास, उस्ताद मंसूर, दौलत मनोहर, अब अबुल हसन प्रमुख थे। फारूक बेग ने अकबर के समय मुगल चित्र चित्रणशाला में प्रवेश किया था और जहांगीर के समय उसने बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह का चित्र बनाया था और दौलत फारूक बेग का शिष्य था।
दौलत फारूक बेग का शिष्य था। उसने बादशाह जहांगीर के कहने पर अपने साथी चित्रकारों बिशनदास गोवर्धन एवं अबुल हसन आदि का सामूहिक चित्र बनाया था इसने, और साथ ही अपना एक भी एक छवि इसने चित्र बनाई थी। मनोहर वसावन का पुत्र था और अपने समय का एक प्रसिद्ध चित्रकार था। उसने अनेक प्रसिद्ध छवि चित्रों का निर्माण किया और याद रहे कि तुजुक ए जहांगीरी में मनोहर का नाम नहीं मिलता है। जहांगीर ने अपने अग्रणी चित्रकार बिशनदास को अपने दूत खान आलम के साथ भारत में कि शाह के दरबार में चित्र बनाकर लाने के लिए भेजा था। वह शाह उसके अमीरों तथा उसके परिजनों के चित्र बनाकर लाया था। जहांगीर के समय सर्वोत्कृष्ट चित्रकार उस्ताद मंसूर और अबुल हसन थे। बादशाह ने दोनों को क्रमशः नादिर उस नादिर उल उसर यानी कि मंसूर, नादिर उद जमा अबुल हसन की उपाधि भी दी थी। उस्ताद मंसूर प्रसिद्ध पक्षी विशेषज्ञ चित्रकार था, जबकि अबुल हसन को व्यक्ति चित्रों में महारत हासिल थी। मंसूर की महत्वपूर्ण कृतियां साइबेरिया का बिरला सारस, बंगाल का अनोखा पुष्प विशेष उल्लेखनीय है। अबुल हसन अकारीजा का पुत्र था और उसने तेरह वर्ष की आयु में ही सोलह सौ ईस्वी सबसे पहले ड्यूटर के संत जॉन पॉल की तस्वीर की एक नकल बनाई थी। अबुल हसन की प्रमुख विशेषता थी कि उसकी रंग योजना जो अत्यंत प्रभावशाली, चित्ताकर्षक एवं चटका चटकदार होती थी। और अबुल हसन ने तुजुक के जहांगीरी के मुख्य पेस्ट के लिए चित्र बनाया था। लंदन की एक लाइब्रेरी में एक अद्भुत चित्र उपलब्ध है जिसमें एक चिनार के पेड़ पर असंख्य गिलहरियों गिलहरियां अनेक प्रकार की मुद्राओं में चित्रित हैं। यह चित्र संभवतः अबुल हसन का माना जाता है, किंतु यदि पृष्ठ भाग पर अंकित नामों का प्रभाव माना जाए तो इसे मंसूर व अबुल हसन की संयुक्त कृति भी माना जा मानना पड़ेगा। तो वे भी याद रखिएगा। इमार मुगलकालीन इमारतें देख लीजिए, ये वनडे एग्जाम के लिए आपके लिए काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएंगे एक नज़र में, एक तरह से आप कह लीजिए कि रिवीजन के पॉइंट व्यू से ये इमारतें हो गई, ये स्थान हो गया जहाँ स्थान है और ये शासक के द्वारा जिसके द्वारा बनवाया गया था। जैसे जामी मस्जिद ये संभल रोहिलखंड में देखने को मिलेगी, बाबर के द्वारा बनवाई गई थी। बाबरी मस्जिद ये अयोध्या में देखने को मिलेगी और बाबर के सेनापति मीर बाकी ने बनवाई थी। और इसको लेकर आप देखिए हमारे देश में लंबे समय तक हिंदू मुस्लिमों में लड़ाई होती रही। और आपने देखा है कि अभी हाल ही में 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, यहाँ अब राम मंदिर बनवाया जा रहा है। दीन पनाह नगर धर्म का शरण स्थल दिल्ली में हुमायूं के द्वारा बनवाया गया था। पुराना किला दिल्ली में ये शेर शाह के द्वारा बनवाया गया था। किला ए कोहना पुराने किले के भीतर दिल्ली में ये शेर शाह के द्वारा बनवाया गया था। शेरगढ़ का या दिल्ली शेरशाही ये दिल्ली में शेरशाह के द्वारा बनवाया गया था। शेरशाह का मकबरा सासाराम बिहार में शेरशाह के द्वारा बनवाया गया था। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में अकबर की सौतेली माँ के द्वारा ये हाजी बेगम के द्वारा बनवाया गया था, दिल्ली में ही देखने को मिलेगा। आगरा का किला ये आगरा में अकबर के द्वारा। अकबरी महल ये भी आगरा में अकबर के द्वारा। दीवाने आम फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा। दीवाने खास फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा। पंचमहल जिसे हवा महल भी कहते हैं फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा बनवाया गया था। जामा मस्जिद ये आप देखेंगे फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा ही बनवाया गया था। बुलंद दरवाजा ये भी फतेहपुर सीकरी में आपको देखने को मिलेगा, अकबर के द्वारा बनवाया गया था। सलीम सल, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा बनवाया गया था। लाहौर का किला लाहौर में देखने को मिलेगा, ये भी अकबर के द्वारा बनवाया गया था। इलाहाबाद में 40 स्तंभों वाला किला अकबरकालीन अंतिम इमारत है, ये इलाहाबाद में देखने को मिलेगा अकबर के द्वारा। अकबर का मकबरा सिकंदरा में देखने को मिलेगा, जहांगीर के द्वारा बनवाया गया था। इतमादौला का मकबरा ये आगरा में देखने को मिलेगा, नूरजहां के द्वारा बनवाया गया था। ये आप देखिए जहांगीर का मकबरा ये शायद दरा में देखने को मिलेगा, ये नूरजहां के द्वारा बनवाया गया था। ये अब आप देखिए कि शाहजहां कालीन आगरे की इमारतें हैं, यानी कि कहने का मतलब है कि जो शाहजहां के द्वारा आगरा में जो इमारतें बनवाई गई थी उनकी बात हो रही है। और इसमें आप देखेंगे आपका दीवाने आम हो गया, ये आगरा में ही देखने को मिलेगा, शाहजहां के द्वारा बनवाया गया था। दीवाने खास हो गया, ये भी आगरा में ही है, शाहजहां ने बनवाया था। शाह बुर्ज ये भी आपका आगरा में ही है, शाहजहां ने इसे भी बनवाया था। नगीना मस्जिद ये भी आगरा में ही है, शाहजहां ने ही इसे बनवाया। मोती मस्जिद ये भी आगरा में शाहजहां के द्वारा। जामी मस्जिद ये भी आगरा में ही है, शाहजहां के द्वारा बनवाया था। फिर आप देखेंगे ये शाहजहां कालीन दिल्ली की इमारतें हो गई, जैसे शाहजहानाबाद ये दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा, शाहजहां के द्वारा बनवाया गया था। जामा मस्जिद ये भी दिल्ली में है, शाहजहां ने ही बनवाया था। लाल किला ये भी दिल्ली में ही शाहजहां ने बनवाया था। मोती महल ये भी दिल्ली में शाहजहां के द्वारा। आगरे की मोती मस्जिद का मस्जिद शाहजहां ने बनवाया था, ये जरूर याद रखिए पॉइंट, कई बार इसमें कंफ्यूजन हो जाती है। आगरे की मोती मस्जिद का शाहजहां ने बनवाया था, जबकि दिल्ली में लाल किले के अंदर मोती मस्जिद जो पूर्णतः संगमरमर से बनी हुई है, ये औरंगजेब ने बनवाई थी। यानी कि कहने का मतलब है कि जो आगरे की मोती मस्जिद है ना, ये किसने बनवाई थी? शाहजहां ने। जबकि दिल्ली में जो लाल किले के अंदर आप देखते हैं जो मोती मस्जिद है, ये किसने? औरंगजेब ने बनवाई थी। ठीक है, लाहौर के किले में स्थित शाहजहां कालीन इमारत में देख लीजिए, ये शाह बुर्ज हो गया, ये लाहौर में आप देखेंगे शाहजहां ने इसे भी बनवाया। शीश महल ये भी लाहौर में। नौलखा महल ये आप देखेंगे लाहौर में शाहजहां के द्वारा ही बनवाया गया था। औरंगजेब कालीन इमारतें देख लीजिए, रबिया उद दौरानी का मकबरा, बीवी का मकबरा ये औरंगाबाद में देखने को मिलेगा औरंगजेब के द्वारा। बादशाही मस्जिद लाहौर में देखने को मिलेगी, ये औरंगजेब के द्वारा। मोती मस्जिद लाल किले के भीतर, ये दिल्ली में आपको बता चुका हूँ औरंगजेब के द्वारा बनवाई गई थी।
मुगल कालीन प्रमुख चित्रकार जैसे हुमायूं कालीन चित्रकार मीर सैयद अली और अब्दुल समद ये हुमायूं काल के चित्रकार थे। अकबर कालीन चित्रकार अग्नि चित्रकार दसवंत सर्वोत्कृष्ट चित्रकार वसावन था। और जहांगीर कालीन चित्रकार अग्नि चित्रकार विसनदास सर्वोत्कृष्ट चित्रकार उस्ताद मंसूर और अबुल हसन। शाहजहां कालीन चित्रकार फकीरुल्लाह और मीर हासिम। तो ये भी याद रखिएगा। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुझे के तुझो के जहांगीरी में लिखा है कि कोई भी चित्र चाहे वह किसी मृतक व्यक्ति द्वारा बनाया गया हो या फिर जीवित व्यक्ति द्वारा, मैं देखते ही बता दूंगा कि यह किस चित्रकार की कृति है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि इतना दिलचस्पी रखता था चित, किसमें, चित्रों में, चित्रकारी में, कि वो उसे मालूम चल जाता था देखते हुए कि वो किसने बनवाया था। शाहजहां की को चित्रकला की अपेक्षा स्थापत्य कला में अधिक रुचि थी, फिर भी उसने चित्रकला को फिर दिया। शाहजहां के समय आकृति चित्रण और रंग सामंजस्य में कमी आ गई थी। उसके काल में रेखांकन और बॉर्डर बनाने में बनाने में उन्नति हुई और शाहजहां देवी संरक्षण देवी संरक्षण में अपने चित्र बनवा बनवाना अधिक पसंद करता था। और उसके समय के प्रसिद्ध चित्रकार फकी फकीरुल्लाह, मीर हासिम, मुरार, हुनर, मोहम्मद नादिर, अनूप और चित्रा प्रमुख थे। शाहजहां का एक विख्यात चित्र भारतीय संग्रहालय में उपलब्ध है, जिसमें शाहजहां को सूफी नृत्य करते हुए दिखाया गया है। औरंगजेब ने चित्रकला को इस्लाम के विरुद्ध मानकर बंद करवा दिया था। ये एक तरह से आप देखिए कट्टर मुस्लिम शासक था और इसी के कारण अभी भी विवाद बना हुआ है देखिए। किंतु अपने शासन के अंतिम वर्षों में उसने चित्रकारी के कुछ रुचि ली थी और जिसके परिणाम स्वरूप उसने कुछ लघु चित्रकार खेलते हुए, दरबार लगाते हुए, युद्ध करते हुए प्राप्त होते हैं। औरंगजेब के बाद आप देखेंगे मुगल चित्रकार अन्यत्र जाकर बस गए और जहां पर अनेक क्षेत्रीय चित्रकला शैलियों का विकास हुआ। मनुची ने लिखा है कि औरंगजेब की आज्ञा से अकबर के मकबरे वाले चित्रों को चूने से पोत दिया गया था। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य इन्हें भी याद रखिएगा। अकबर के काल में चित्रकला की सबसे बड़ी विशेषता ईरानी शैली के सपाट प्रभाव के स्थान पर भारतीय वृत्ताकार शैली का प्रभाव था और जिससे चित्रों में त्रिविनतीय प्रभाव आ गया। और फिर आप देखेंगे कि जहांगीर कालीन एक चित्रकार मनोहर का नाम तुजुक जहांगीरी जहांगीरी में नहीं मिलता है। यूरोपीय प्रभाव वाले चित्रकारों में संभवतः मिस्किन सर्व सर्वश्रेष्ठ था। मुगल काल में यूरोपीय चित्रों के महत्वपूर्ण ब्यौरों का ब्यौरों का अध्ययन कर उन्हें अपने चित्रों में शामिल करने वाले चित्रकारों में शामिल थे वसावन, केशवदास, मिस्किन, दौलत, अबुल हसन आदि। मुगल कालीन चित्रकारों ने मुस्लिम धार्मिक गाथाओं पर चित्र बनाने में संकोच किया, परंतु हिंदू पौराणिक गाथाओं और ईसाई धर्म की कहानियों से संबंधित विषयों पर चित्र बनाया गया। अकबर ने चित्रकला की प्रशंसा करते हुए कहा कि चित्रकार के पास ईश्वर को पहचानने का एक विचित्र साधन होता है।
तो इन पॉइंटों को भी याद रखिएगा। अब आप देखिए मुगलकालीन संगीत कला को भी देख लीजिए, क्या व्यवस्था रही है संगीत की। संगीत मुगल काल में संगीत, मुगल काल में संगीत कला का भी उन्नति भी उन्नति हुई और हिंदू और मुसलमान दोनों में, दोनों ने उसमें सहयोग दिया। बाबर और हुमायूं दोनों संगीत कला के प्रेमी प्रेमी थे। अकबर स्वयं बड़ा अच्छा नगाड़ा बजाता था। उसने अपने दरबार में दूर दूर से ख्याति प्राप्त संगीतज्ञों को आमंत्रित किया था। अबुल फजल ने लिखा है कि अकबर के दरबार में संगीतज्ञों को की संख्या बहुत अधिक थी और उनमें से सबसे बड़े प्रमुख नाम तानसेन का था, जिसने राजा मानसिंह द्वारा स्थापित ग्वालियर के संगीत विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की थी। तानसेन के बारे में आप सभी जानते होंगे। तानसेन के गुरु वृंदावन में रहने वाले गुरु हरिदास थे। तो गुरु तानसेन के गुरु को भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है। अबुल फजल ने तानसेन के बारे में लिखा था कि उस जैसा गायक हजार वर्षों में भी कोई नहीं हुआ और उसने विभिन्न राग और रा, रागनियों का निर्माण किया था। तानसेन के पश्चात दरबार के संगीतज्ञों में बाबा रामदास का नाम रामदास का नाम आता था। सूरदास का दरबार से अप्रत्यक्ष संबंध था। बैजू बावरा यज्ञ दरबार से संबंधित न था, परंतु संभवतः तानसेन का समकालीन संगीतज्ञ था ये। और इस प्रकार अकबर के समय में वाद्य और संगीत दोनों की ही प्रगति हुई और जहांगीर भी संगीतज्ञों को आश्रय देता था। सैकड़ों गायक और नर्तक उसके दरबार में रहा करते थे। इसमें जहांगीर दाद, परवेज दाद, हमजान, छत खां आदि प्रमुख थे। शाहजहां भी संगीत प्रेमी था और स्वयं भी एक अच्छा गायक भी था। जगन्नाथ, रामदास, सुखसेन, सूरसेन, लाल खां, दुर् दुरंग खां आदि उसके दरबार के प्रमुख गायक भी थे। और अपने शासनकाल के प्रारंभ में शासनकाल के आरंभ में आप देखेंगे कि आरंभ के कुछ वर्षों के पश्चात ही औरंगजेब ने संगीतज्ञों को अपने दरबार से निकाल दिया था, परंतु फिर भी सर, सरदारों और सूबेदारों और बादशाहों के हरम में से संगीत प्रेम समाप्त नहीं हुआ था। और ये आप देखिए इस्लाम के खिलाफ मानता था संगीत को भी, कौन? औरंगजेब। अठारहवीं सदी में मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला के समय में संगीत ही बहुत की बहुत उन्नति हुई और ख्याल गायन लोकप्रिय हुआ। और उससे पहले ध्रुपद गायन शैली ही अपने विभिन्न रूपों रूपों में लोकप्रिय थी। इसी सदी के पूर्वार्ध में सितार और तबला दो संगीत वाद्यों का निर्माण हुआ। पहले इसका निर्माण का श्रेय तेरहवीं सदी में हुए विद्वान और गायक अम, अम, आमिर आमिर खुसरो को दिया जाता था, परंतु अब विद्वानों की राय बनी कि इन वाद्यों का निर्माण अठारहवीं सदी में हुए एक अन्य गायक खुसरो खां ने किया था, जो मुगल बादशाह मोहम्मद रंगीला मोहम्मद शाह रंगीला का समकालीन था। इन वाद्यों वाद्यों के निर्माण में भारतीय संगीत को सिस्टम बनाने में बहुत सहायता भी दी।
मुगल काल में आप देखेंगे दक्षिण भारत में भी अनेक योग्य गायक हुए और गायन पर कुछ श्रेष्ठ पुस्तकों की भी रचना की। इसमें विजयनगर राज्य के राजा सदाशिव राव के मंत्री राम राय का नाम उल्लेखनीय है, जिसने एक संगीत ग्रंथ स्वर स्वर मेल कला निधि की रचना की थी। उसी प्रकार का एक अन्य ग्रंथ षड राग चंदोदय की रचना पुंडरीक विट्ठल ने खानदेश के शासक बुरहान खां फारूकी के संरक्षण में की थी। इसके पश्चात पुंडरीक ने भी राजा मानसिंह के संरक्षण में रह रह के रागमाला नामक संगीत ग्रंथ की रचना की और जिसमें आप देखेंगे भारतीय संगीत के छह रागों का वर्णन किया गया और दक्षिण भारत के अन्य शासकों के संरक्षण में भी संगीत फलता फूलता रहा, क्योंकि वे सभी संगीत के शौकीन थे। इस प्रकार मुगल काल में संगीत कला ने बहुत उन्नति की। फिर आप देखेंगे मुगल कालीन साहित्य। साहित्यिक दृष्टि से मुगल काल प्रगतिशील था और इस समय विभिन्न भाषाओं के साहित्य का निर्माण हुआ। नवीन रचनाएँ और अनुवाद दोनों ही दृष्टि दोनों ही दृष्टि से इस समय में महत्वपूर्ण कार्य हुआ। फारसी, संस्कृत, हिंदी आदि के अतिरिक्त उर्दू भाषा का भी उस काल में विकास हुआ और विभिन्न प्रादेशिक भाषाओं की उन्नति हुई। आप देखेंगे मुगल सम्राट अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना की और इस विभाग द्वारा संस्कृत, अरबी, तुर्की, ग्रीक भाषाओं की अनेक कृतियों का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया और फारसी मुगलों की राजकीय भाषा भी थी। कौन सी? फारसी मुगलों की राजकीय भाषा थी। मुगल काल में जो विभिन्न ग्रंथों का फारसी में अनुवाद हुआ उन्हें ये भी याद रखिएगा। ये मूल ग्रंथ हो गया, अनुवादक हो गया और ग्रंथ का नवीन नाम क्या है उस नाम का हो गया। महाभारत, इसकी, इसका अनुवादक कौन कौन थे? बदायूनी, नकीब खां और रज्मनामा नाम से इसका अनुवाद किया गया था। रामायण बदायूनी नकीब खां ने इसका अनुवादक, अनुवाद किया था। तजक ए तुजुक ज्योतिषी ग्रंथ था। मोहम्मद खां गुजराती ने इसका क्या किया था? अनुवाद किया था जहान ए जफर में। अथर्ववेद हाजी इब्राहिम सरहिंदी ने इसका अनुवाद किया था। पंचतंत्र अबुल फजल ने इसका अनुवाद किया था और इसका नया नाम क्या है? ग्रंथ का अनवार ए सदात। कालिया दमन, कालिया दमन ये आप देखेंगे अबुल फजल ने आयोग ए दानिश के नाम से। लीलावती फैजी ने इसका अनुवाद किया था। राजतरंगिणी मोहम्मद शाह बादी ने इसका अनुवाद किया था। हरिवंश पुराण मौलाना शेरी ने, नल दमयंती फैजी ने, भगवत गीता दारा शिकोह ने, योग विशिष्ट दारा शिकोह ने, बावन बावन उपनिषद दारा शिकोह ने। इसका नया नाम क्या है? सर ए अकबर। ठीक है, सर ए अकबर। ये मुगल कालीन साहित्य एक नज़र में देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चन आते रहते हैं। ये नाम हो गए आपके, ये भाषा हो गई और इसका लेखक, उसका लेखक का नाम। जैसे तुजुक ए बा, तुजुक ए बाबरी, बाबरनामा ये तुर्की भाषा में था और बाबर ने स्वयं की आत्मकथा थी, ये बाबर की अपनी आत्मकथा थी, उसी की बात हो रही है। दीवान काव्य संग्रह था, तुर्की भाषा में था, बाबर ने लिखा था।
रिसाल ए उसज खते बाबरी ये तुर्की भाषा में था, ये भी बाबर के द्वारा लिखा गया था। हुमायूं नामा ये फारसी भाषा में थी और गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री ने इसे लिखा था। वाकियात ए मुस्ताकी ये फारसी भाषा में था, रिच कुल्लाह मुस्ताकी ने इसे लिखा था। तारीख अल्फी फारसी भाषा में था, मुल्ला दाऊद ने इसे कहा, इसे लिखा था, इसका लेखक था। अकबरनामा जिसे आप लोग आईने अकबरी के नाम से जानते हैं, फारसी भाषा में है और अबुल फजल इसके लेखक थे। तबकात अकबरी ये आप देखेंगे अकबरी फारसी भाषा में निजामुद्दीन अहमद ने इसका क्या किया था, लिखा था। मुंतखब उल तवारीख ये आप देखेंगे फारसी भाषा में अब्दुल कादिरी बदायूनी ने इसे लिखा था। तुजुक जहांगीरी, जहांगीरी की आत्मकथा है फारसी भाषा में जहांगीर मोतमिद खां और मोहम्मद हादी ने इसे लिखा था, लेखक हैं इसके। इकबाल नामा ए जहांगीरी फारसी भाषा में मोतमिद खां बख्शी ने इसे लिखा था। और आप देखेंगे मासिरे जहांगीरी ये फारसी भाषा में ख्वाजा कामगार ने इसके लेखक थे। पादशाहनामा ये फारसी भाषा में मोहम्मद अमीन कजवीनी ने इसे लिखा था। चहार चमन फारसी भाषा में चंदभान ने इसे लिखा था। शाहजहांनामा ये फारसी भाषा में इनायत खान इस, इसके लेखक थे। आलमगीर नामा ये फारसी भाषा में काजिम सिराजी इसके लेखक थे। मुंतखब उल लुबाब ये फारसी भाषा में खफी खां इसके क्या थे, लेखक थे। ये अनुदित पुस्तकें हो गई। रजमनामा महाभारत के विभिन्न अंगों का संकलन है, फारसी भाषा में नकीब खां और अब्दुल कादिर बदायूनी ने इसे लिखा था। रामायण फारसी भाषा में अब्दुल कादिर बदायूनी। अथर्ववेद फारसी भाषा में हाजी इब्राहिम सरहिंदी ने। भागवत पुराण फारसी भाषा में राजा टोडरमल। भगवत गीता ये भी फारसी भाषा में दारा शिकोह के द्वारा। कालिया दमन अयार ए दानिश ये आप देखेंगे फारसी भाषा में अबुल फजल के द्वारा। पंचतंत्र कलीला एवं दिमना ये फारसी भाषा में अबुल फजल के द्वारा। राजतरंगिणी फारसी भाषा में मौलाना शाह मोहम्मद शाहबादी के द्वारा। लीलावती एक गणित की पुस्तक फारसी भाषा में और फैजी के द्वारा। बाबरनामा फारसी भाषा में अब्दुल रहीम खानखाना और पायंदा खां के द्वारा। नल दमयंती ये फारसी भाषा में फैजी के द्वारा, ये भी याद रखिएगा। और रामायण का बंगला भाषा में अनुवाद कृतिवास ने वा, वारक बार बारबक शाही के काल में किया था। इसे बंगाल की बाइबल भी कहा जाता है। किसका? रामायण। आप लोग भी हिंदुओं का काफी पवित्र ग्रंथ है। महाभारत का बंगला भाषा में प्रथम अनुवाद काशी रिम दास ने की बंगाल के शासक नुसरत शाह के आदेश पर किया था। मालधर बसु ने रुकनुद्दीन बा, बारबक शाह के शासनकाल में चौदह में श्री कृष्ण विजय बंगला लिखना प्रारंभ किया था। उसने सुल्तान हुसैन शाह की आज्ञा से भगवत गीता का बंगला में अनुवाद किया था और सुल्तान हुसैन शाह ने उसे गुणराज खान की उपाधि दी थी। हुसैन शाह के सेनापति परागल खान ने परमेश्वर से, जो कबिंद भी कहा जाता था, महाभारत का बंगला भाषा में दूसरा अनुवाद किया था, इसने कराया था। हुसैन शाह के ही काल में श्रीकर नंदी ने महाभारत में अश्वमेघ परब का बंगला में अनुवाद किया था। फतवाई आलमगीरी प्रसिद्ध मुस्लिम कानून की पुस्तक ही एकमात्र ऐसी साहित्यिक रचना थी जिसे औरंगजेब ने लिखने का स्वयं आदेश दिया था और उसके अतिरिक्त वह किसी भी इतिहास लेखन के विरुद्ध था। फिर आप देखिए मुगल कालीन हिंदी साहित्य देख लीजिए। मुगल काल में हिंदी साहित्य का भी पर्याप्त विकास हुआ। अकबर का शासनकाल हिंदी काव्य का स्वर्ण युग माना जाता है। किसका? अकबर का। और अनेक श्रेष्ठ कवियों ने विभिन्न कलात्मक कृतियों की रचना इस काल में की। केशवदास, रसखान, बीरबल, सूरदास आदि पर महत्वपूर्ण साहित्यकारों ने विभिन्न हिंदी साहित्यिक ग्रंथों की रचना की थी। अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय, कवि सह की उपाधि प्रदान की थी। और बीरबल अकबर की कई कई कहानियां आप लोग पढ़ते होंगे। नरहरि चक्रवर्ती को महापात्र की उपाधि दी गई थी। और अकबर के समय आप देखेंगे तुलसीदास जी ने रामचरितमानस नामक ग्रंथ की रचना की थी। जो तुलसीदास आप देखते हैं ना, इसके लेखक राम तुलसीदास ने रामचरितमानस की ग्रंथ की रचना की थी। रामचरितमानस को जॉर्ज ग्रियर्सन ने उचित ही हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों की एकमात्र बाइबल कहा है, तो ये भी याद रखिएगा। जहांगीर के समय में सूरदास ने सूरसागर की रचना की थी। बूटा या व्यक्षराज नामक हिंदी कवि जहांगीर के विशेष कृपा पात्र थे। और जहांगीर के समय का सर्वश्रेष्ठ कवि केशवदास था। आचार्य बिहारी को जयसिंह ने संरक्षण दिया था। क्या दिया था? संरक्षण दिया था। और रसखान मुसलमान होते हुए भी महान कृष्ण भक्त और कृष्ण के जीवन से संबंधित अनेक सुरस कविताओं के रचयिता थे। ये साहित्यकार हो गए, इनकी रचनाओं को भी याद रखिए। केशवदास रसिक प्रिया हो गया, कवि प्रिया हो गया, रसखान प्रेम वाटिका, सुजान रसखान, सूरदास ने सूरसागर, तुलसीदास ने रामचरित मानस और विनय पतिका, सुंदरदास ने सुंदर श्रृंगार, वारह मासा सिंहासन बत्तीसी, नरहरि ने बंदी जन रुक्मणी मंगल। उर्दू साहित्य को देख लीजिए। उर्दू का जन्म सल्तनत काल में ही हो चुका था।
प्रारंभ में इसे जवान ए हिंदवी कहा जाता था और उर्दू के जनक अमीर खुसरो माने जाते हैं। उर्दू को रेख्ता, जुबानी हिंदवी, हिंदुस्तानी, दक्कनी आदि भी कहा जाता है। उर्दू को मुख्यतः खेमा, सैनिक शिविर की भाषा कहा जाता है और इसकी लिपि फारसी है, परंतु इसका विकास खड़ी बोली, पंजाबी, हरियाणवी, गुजराती, अरबी, फारसी शब्दों से हुआ है। इसके विकास में सर्वाधिक योगदान खड़ी बोली का है और मोहम्मद शाह रंगीला ने इसके विकास में सर्वाधिक योगदान दिया और इन्होंने शमसुद्दीन वली को दक्षिण से बुलाकर उर्दू के लिए कार्य करवाया था। उर्दू का प्राचीन साहित्य मिराज उल आस्किन है, जिसे ख्वाजा गैसूद राज ने लिखा था और सर्वप्रथम इस भाषा को प्रोत्साहन दक्षिण भारत के सुल्तानों ने दिया था। संस्कृत साहित्य तो अकबर के काल में प्रसिद्ध जैन विद्वान पदम शंकर ने सर्वप्रथम फारसी संस्कृत का एक शब्दकोश फारसी प्रकाश नाम से तैयार किया था और अकबर ने अपने शासनकाल में इस्लाम के प्रति हिंदुओं में भाईचारा और श्रद्धा जा, जागृत करने के लिए संस्कृत में अल उपनिषद नामक एक छोटा उपनिषद लिखवाया था। दरभंगा के महेश ठाकुर ने संस्कृत में अकबर के शासनकाल का इतिहास लिखा और इसके अतिरिक्त शाहजहां के दरबारी कवि पंडित जगन्नाथ ने रस गंगाधर और गंगा लहरी की रचना की थी। आप सभी जानते हैं कि जो अकबर था ना, ये आप देखिए एक तरह से धर्मनिरपेक्ष शासन शासन चलाता था और ये आप देखिए किसी के धर्म से कोई कोई सी भी भाषा से इसका कोई विरोध नहीं था। वही आप देखिए, लेकिन यही काम अगर आप लोग औरंगजेब के समय देखें तो आप देखेंगे कि उसे चिढ़ रहती थी हिंदुओं से और आप देखेंगे वो हर चीज़ पर पाबंदी लगाता था। अकबर एक खुला हुआ था, कैसा था? खुला हुआ था शासक था। जिस तरह से आज हमारा संविधान देखता है ना, धर्मनिरपेक्ष राज्य की बात करता है। चलिए, तो ये आपका क्या हो गया? ये आपका मुगल कालीन जो राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्था थी उसके बारे में बात कर चुके हैं हम लोग। अब हम लोग अगले चैप्टर में मराठा साम्राज्य और शिवाजी के बारे में विस्तार से बात करेंगे और उस टॉपिक से भी आप देखते हैं कि क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए।